Very good morning everyone, कैसे हैं आप सभी? I hope सब लोग बहुत अच्छे होंगे। My name is Simran Kapoor और मैं आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ हमारे engineers wallah चैनल पर। और जैसा आप लोग जानते हैं कि हम लोग civil engineering का surveying सब्जेक्ट जो है उसका रिवीजन कर रहे हैं। पहले हम थ्योरेटिकल पार्ट डिस्कस करते हैं और उसके बाद उसी थ्योरी से रिलेटेड किस टाइप के क्वेश्चंस हैं जो SSC JE exam में पूछे गए हैं, हम वो क्वेश्चंस को भी प्रैक्टिस करते हैं। तो इस सीरीज़ को आगे कंटिन्यू करेंगे। जैसा आप लोग जानते हैं कि हम इंट्रोडक्शन चैप्टर हो गया हमारा, फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स ऑलरेडी हम कवर कर चुके हैं। इससे पहले हमारी लीनियर मेजरमेंट वाला टॉपिक भी रिवाइज हो गया है। तो आज जो हमारी क्लास रहने वाली है, जैसे आप लोग देख रहे हैं, आज हम लोग इसके आगे कंटिन्यू करेंगे और कंपास survey के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स को मैं आपको पहले पढ़ाने वाली हूँ और उसके बाद इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल कराने वाली हूँ। और आपको बता दूं कि कंपास survey एक ऐसा टॉपिक है, इसे बहुत सारे डिफरेंट टाइप के न्यूमेरिकल्स बनते हैं और बहुत सारी थ्योरेटिकल पार्ट्स भी ऐसे हैं जहाँ से सवाल पूछे जाते हैं। तो आज ध्यान से देखना है, आपने पहले थ्योरी अच्छे से रिवाइज कर लेनी है जो मैं आपको बताऊंगी। और आप में से कुछ लोग होंगे जिन्होंने थ्योरी अभी लेटेस्ट पढ़ी भी होगी, तो आप साथ साथ रिस्पॉन्स भी दीजिएगा। और जिन्होंने, जिनको थ्योरी नहीं याद है आप ध्यान से सुनिए और उसके बाद उससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करने की आपने आ, बिल्कुल बिल्कुल क्वेश्चन मैं बता दूंगी हर्षित, उनको सॉल्व करना है आपने, ठीक है। अच्छा, तो अभी लास्ट क्लास में एक होमवर्क क्वेश्चन दिया था जिसकी बात आप लोग कर रहे हो। तो होमवर्क क्वेश्चन पहले तो मुझे बताइए कि कितने लोगों से सॉल्व हो गया वो होमवर्क क्वेश्चन। इतना बड़ा मतलब क्वेश्चन SSC JE exam में नहीं आता जिसमें बहुत ज़्यादा आपको न्यूमेरिकल पार्ट सॉल्व करना हो, लेकिन वो क्वेश्चन से आपको एक थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लैरिटी हो जाएगी कि कैसे हम लोगों को करेक्शन अप्लाई करना है जो हमने लीनियर मेजरमेंट टॉपिक पढ़ा है। बताइए होमवर्क क्वेश्चन जिस जिसने सॉल्व किया तो आपसे आंसर पूछूंगी। अभी क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं कि आप लोगों के पास क्या आंसर आया, और अगर कोई डाउट भी आप लोगों को हो तो आप वो भी पूछ सकते हो उस सेम क्वेश्चन में जो आया हो, ठीक है। चलिए तो आज की क्लास को शुरू करें। किसी को कोई प्रॉब्लम, कोई डाउट? ऑडियो वीडियो क्लियर सभी को? वेरी गुड मॉर्निंग एवरीवन, ठीक है, है ना। हाँ, मैं वही बोल रही हूँ, वो क्वेश्चन आपको कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के लिए मैंने दिया था कि आप उसको सॉल्व कर पाओ। तो क्लास को स्टार्ट करने से पहले जैसा आप लोग जानते हैं एक मोटिवेशनल बातों से, क्योंकि मोटिवेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो उसी से ही हम आज की क्लास को फिर से स्टार्ट करने वाले हैं। तो देखिए क्या लिखा है, जब आएगी सब्र की परीक्षा, जब आएगी सब्र की परीक्षा, गुजर जाएंगे वह भी पल, गुजर जाएंगे वह भी पल, हिम्मत और विश्वास तुम मत ना मत हारना, हिम्मत और विश्वास तुम मत हारना, जरूर मिलेगा तुम्हें मेहनत का फल। तो देखिए क्या लिखा है, ये बात मैंने आज इसलिए आप लोगों के साथ शेयर करी क्योंकि देखिए जब आएगी सब्र की परीक्षा, सब्र की परीक्षा कब आती है? हम लोग जब तैयारी करते हैं और एक ना ऐसी स्टेज आ जाती है कि हम ना थोड़े थोड़े मार्क्स से रहने लग जाता है हमारा एग्जाम, जैसे दो नंबर से रह गया, वो कुछ ना कुछ मतलब प्रॉब्लम की वन मार्क्स से रह गया, कट ऑफ ये हो गया, कुछ ना कुछ ऐसा इशू आ जाता है, हमने पूरी मेहनत की होती है। तो वो जो पीक टाइम होता है ना आप लोगों का, तो वो होती है आपकी सब्र की परीक्षा। अभी बहुत सारे लोग हैं जो SSC JE का एग्ज़ाम जिन्होंने दिया था, वो वेट कर रहे हैं कि हमारा रिजल्ट आएगा। तो मैं आपको बता दूं कि आ, मतलब हो सकता है कुछ लोगों का एग्ज़ाम बहुत अच्छे मार्क्स से निकल जाए, कुछ लोगों का कुछ मार्क्स से रह जाए। तो ये ही वो पर्टिकुलर टाइम होता है ना, कुछ लोग यहाँ पर हिम्मत हार जाते हैं और सोचते हैं कि अब हम कुछ और ही ट्राई कर लेते हैं, ये हमारी बस की नहीं है। और कुछ लोग होते हैं कि नहीं, हम अपने को एक मौका और देकर देखते हैं, क्या पता अगर एक और मौका दे, ये जो थोड़ी सी हमारी कमी रह गई थी उसमें भी वो किसी और की गलती ना निकाल कर कि अगर हमने थोड़ी सी भी कमी रह गई थी हम उसको इतना अच्छे से पूरा करेंगे कि अगली बार कोई भी सिचुएशन आ जाए हमारा पेपर तब भी निकल जाएगा। तो ये जो सब्र की परीक्षा होती है, ये इतनी क्रिटिकल टाइम होता है किसी भी स्टूडेंट का जब भी वो तैयारी कर रहा होता है। तो उस टाइम अगर आप पेशेंस रख लेते हो और अपने ऊपर भरोसा कर लेते हो कि नहीं मैं ये काम, ये एग्ज़ाम निकाल सकता हूँ और मैं अपने को एक और मौका दूंगा, तो कोई नहीं रोक सकता आपको पेपर निकालने से, ठीक है। और अभी जिन लोगों का अभी रिजल्ट आने वाला है, बहुत लोग मैं देख रही हूँ कि वेट कर रहे हैं कि जल्दी से रिजल्ट आ जाए। तो चलिए रिजल्ट की बात तो आगे करेंगे। तो इस बात का ध्यान रखना, जब भी आप भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप में से कुछ लोगों ने तैयारी शुरू की है, जब जब आप पेपर देते जाओगे बीच में आएंगे थोड़े से फेलियर्स आएंगे, लेकिन उससे हिम्मत नहीं हारनी है और उनको आपने एक पॉजिटिव सेंस में कि हाँ इसमें ये गलती नहीं करनी है, अगले एग्जाम में ये गलती नहीं करनी है, ऐसे सीखते सीखते जाना है और अपने टारगेट तक आप पहुंच जाओगे, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं। पहले तो मुझे ये बताएंगे, आ, ये क्वेश्चन मैंने आपको पिछली क्लास में जो होमवर्क क्वेश्चन दिया था, इसका आंसर क्या आया आपके पास? लास्ट क्लास में आप लोगों को ये जो होमवर्क क्वेश्चन दिया था, जिसने भी सॉल्व किया है, पहले तो मुझे ये बता दीजिए कि इसका आंसर क्या आया है आपके पास, बताइए। आंसर आया है ऑप्शन डी, बी या डी में से आंसर होगा। और बाकी बाकी लोग, दो ही लोगों ने सॉल्व किया है, निर्मला और हर्षित पंत। इनके अलावा देखिए क्वेश्चन में क्या लिखा हुआ था, a survey line was measured to be 285.5 metre. तो इसका मतलब मुझे मेजर्ड लेंथ दे रखी है 285.5 metre with a tape having nominal length. तो इसका मतलब मैम एक्चुअल लेंथ जो टेप की है वो कितनी है, 30 मीटर है। बोल रहा है on checking the true length of tape was found to be 0.05 metre too short. इसका मतलब टेप क्या हो गई है, श्रिंक हो गई है। तो यहाँ पर एक बात तो क्लियर है कि हम करेक्शन ड्यू टू स्टैंडर्डाइजेशन का फॉर्मूला यहाँ पर लगाने वाले हैं, है ना, ये हो गई बात। अच्छा उसके आगे क्या कह रहा है, अगला पॉइंट जो लिखा है उसने कि if the line lie on the slope of one in ten the reduce length line for the plotting of survey work would be. तो पहली चीज देखो, क्वेश्चन को समझो, दो पार्ट्स में, दो पार्ट्स में सॉल्व करना है इसको। पहले पार्ट में बोला है कि चेन जो आपने टेप यूज की वो श्रिंक हुई हुई थी, तो आपने श्रिंक हुई टेप से जो डिस्टेंस मेजर किया वो 285.5 मीटर था। तो आपको करेक्शन ड्यू टू स्टैंडर्डाइजेशन का फॉर्मूला लगा के ट्रू लेंथ ऑफ लाइन निकालना है। फिर इसने बोला कि जो आप यहाँ पर डिस्टेंस मेजर कर रहे हो, इसने बोला कि जो आप यहाँ पर डिस्टेंस मेजर कर रहे हो वो डिस्टेंस स्लोप के अलोंग है। मतलब ये वाला जो वैल्यू आप यहाँ से निकालोगे, मतलब इस क्वेश्चन में जो आप वैल्यू निकालोगे मेजर्ड लेंथ, वो ये वाली है। तो इसने कहा कि if the line lie on the slope of one in ten, मतलब मेजर्ड लेंथ किस स्लोप पर लाई कर रही है, वन इन टेन पे। तो आपको बतानी है रिड्यूस लेंथ कितनी होगी। रिड्यूस लेंथ मतलब जो हम, मैंने पहले भी आपको बताया है कि जब हम मैप और प्लान में प्लॉट करना चाहते हैं तो हम हॉरिजॉन्टल लाइन को प्लॉट करेंगे, इंक्लाइंड लाइन को नहीं प्लॉट करेंगे। तो मुझे ये वाला डिस्टेंस बताना था। तो कौन कौन सी करेक्शंस लगेंगी एक बार बता दीजिए जरा, कौन कौन सी करेक्शन है जो मुझे यहाँ पर अप्लाई करनी पड़ेगी। तो देखिए, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं कि वह मेजर्ड लेंथ हमें दे रखी है 285.5 मीटर। हम यहाँ पर true into true is equals to wrong into wrong लगा लेंगे पहले तो। तो मैम ट्रू लेंथ यहाँ से किसके बराबर आएगा, जो आपने रॉन्ग चेन की लेंथ कितनी थी हमारे पास, देखिए 30 मीटर में से माइनस कर देंगे 0.05 मीटर, क्योंकि true length of tape was found to be इतना मीटर टू शॉर्ट। तो 30 minus 0.05 divided by actual length या नॉमिनल लेंथ हो जाएगा हमारे पास 30, और इस पूरे को किससे मल्टीप्लाई कर देंगे मैम, एल डैश से, मतलब जो हमने मेजर किया है लेंथ वो कितना है 285.5 मीटर। यहाँ से वैल्यू कितनी निकल कर आ रही है जब आपने सॉल्व किया, यहाँ से वैल्यू 285.024 मीटर आ रही है, 285.024 मीटर आ गई। बोलिए यहाँ तक सॉल्व कर लिया था आप लोगों ने? हाँ वेरी गुड राहुल, यहाँ पर करेक्शन ड्यू टू स्लोप भी लगेगा और करेक्शन ड्यू टू स्टैंडर्डाइजेशन भी लगेगा। तो आपने ये एल निकाल लिया। अभी हमारे पास कोई भी आंसर करेक्ट नहीं आया है, क्योंकि अभी हमने क्या निकाला है कि एक्चुअल लेंथ क्या होनी चाहिए थी। अब जो लेंथ मेजर की है वो स्लोप के अलोंग की है, तो इसका मतलब मैम स्लोप करेक्शन लगाएंगे। तो स्लोप करेक्शन लगाएंगे, उसका फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास, आप कोई भी फॉर्मूला यूज कर सकते हो। अभी मैं थीटा निकाल रही हूँ तो minus L one minus cos theta use कर सकती हूँ, आप S square by two L भी लगा सकते हो। अच्छा आप थीटा निकाल सकते हो, तो मैम यहाँ पर तभी मैंने बोला कि ये क्वेश्चन सिर्फ मैंने आपकी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के लिए दिया था कि आप क्या करेक्शन को अप्लाई करना सीख गए हो, क्वेश्चन को देख के समझ में आ रहा है कि कौन सा करेक्शन लगा सकते हैं। तो मैं अगर थीटा निकाल पाऊँ तो tan theta one by ten हो जाएगा और थीटा मेरे पास tan inverse one by ten हो जाएगा। तो यहाँ से आपने H square by two L से निकाला तब भी करेक्ट है, जिससे भी निकालना है। तो थीटा आ जाएगा फाइव पॉइंट सेवन वन, थीटा आ जाएगा फाइव पॉइंट सेवन वन। मैं यहाँ पर वैल्यू पुट करती हूँ, एल क्या आएगा, जो लेंथ हमने मेजर की थी 285.024 1 माइनस कॉस 5.71।
वन। तो यहाँ से निकल कर आ जाएगी आपके पास स्लोप करेक्शन। माइनस साइन इसलिए लगाया क्योंकि ये नेगेटिव होती है। अगर स्लोप करेक्शन निकाली किसी ने तो बताइए बताइए आपके पास वैल्यू कितनी आई स्लोप करेक्शन की। स्लोप करेक्शन की वैल्यू अगर आपने निकाली तो ये कितनी निकल कर आई, क्या 1.414 मीटर आई आपके पास स्लोप करेक्शन? स्लोप करेक्शन 1.414 निकल कर आई। अच्छा मैम, आपने जो बताया ये जो डिस्टेंस मेजर हो रहा था 285.02, ये स्लोप के अलोंग हो रहा था। मुझे अब इस वैल्यू में करेक्शन लगानी है, स्लोप करेक्शन, ताकि मैं ये हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस निकाल सकूं। तो अब मैं यहाँ पर क्या लिख सकती हूँ, एक्चुअल लेंथ किसके बराबर होगी, जितनी भी मेजर्ड वैल्यू थी 285.02, इसमें करेक्शन को ऐड कर दिया तो करेक्शन कितनी हो गई मैं minus one point four one four. Add मैंने बोला है इसलिए करना है क्योंकि अगर करेक्शन नेगेटिव होगी तो आप माइनस साइन लगा दोगे, करेक्शन पॉजिटिव होगी तो साइन अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट हो जाएगा। तो यहाँ से आप बताइए आंसर कितना आ रहा है। जो लोग कह रहे थे बी और डी में कंफ्यूजन है, तो अब इन दोनों को माइनस कर दिया, 285.02 माइनस 1.414, इन सभी ऑप्शन में आपके पास नियरेस्ट आंसर क्या मिल रहा है, करेक्ट आंसर मिल रहा है ऑप्शन सी। तो देखिए ये सिर्फ ऐसे था, अगर इस टाइप का क्वेश्चन एग्जाम में आएगा भी तो आपके मेंस में आ सकता है, SSC JE मेंस में, पर मेरा मेन मोटिव ये समझाने का था कि क्वेश्चन में इस तरीके से भी कॉन्सेप्ट हम कैसे यूज करेंगे, आपको अप्लाई करना आ जाए, क्योंकि करेक्शन तो हमने पढ़ ली है, डायरेक्ट फॉर्मूला आएगा, आप डायरेक्ट वहां पर करेक्शन का फॉर्मूला लगा सकते हो, स्टैंडर्डाइजेशन का फॉर्मूला लगा सकते हो। पर अगर दो करेक्शन एक साथ लगानी पड़ जाए तो मुझे लगता है कि अब भी आपको इस टाइप के क्वेश्चन में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी या कोई डाउट नहीं आएगा। आगे चले, अब आज का टारगेट देखते हैं कि आज हमने क्या समझना है। आई होप आपको कोई डाउट नहीं होगा। तो अब देखिए आज जो हमारी क्लास रहने वाली है, जैसा आपको पता है हमने कंपास survey पढ़ना है, तो हम कुछ आइडिया लेने वाले हैं बियरिंग से रिलेटेड, बियरिंग क्या है, कैसे उसको डिनोट करेंगे, और फिर हम लोकल अट्रैक्शन वाली प्रॉब्लम को थोड़ा सा देखेंगे कि लोकल अट्रैक्शन किस वजह से होता है और उससे कैसे क्वेश्चंस आते हैं, और फिर इंक्लूडेड एंगल, और लास्ट में करेंगे हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस। तो अभी जो लोग क्लास में आए हैं तो अभी हम पहले इसका एक थ्योरी थ्योरेटिकल पार्ट को, अभी हम इसके एक थ्योरी को क्विक रिवाइज करने वाले हैं, थ्योरी को एक क्विक रिवाइज करने वाले हैं, और उसके बाद हम इससे रिलेटेड क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे। ठीक है, तो ध्यान से सुनते जाना है, और जिन लोगों को पता है चीजें जो मैं क्वेश्चन बीच में पूछूंगी तो आपने क्वेश्चन का आंसर करते जाना है यहाँ पर कमेंट सेक्शन में। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग, अगर हम कंपास survey के बारे में पढ़ रहे हैं तो हमें पता होना चाहिए कंपास किस लिए यूजफुल होती है। कंपास की हेल्प से हम क्या मेजर करते हैं, कंपास की हेल्प से हम लोग मेजर करते हैं हॉरिजॉन्टल एंगल। जो हमारी कंपास है इसकी हेल्प से हम क्या मेजर करते हैं, अब बात आ जाएगी एंगल के मेजरमेंट की, तो कंपास की हेल्प से मेजर करोगे आप हॉरिजॉन्टल एंगल। ठीक है, हॉरिजॉन्टल एंगल का मतलब क्या हो गया कि अगर मैम आप जहां पर खड़े हो, आपकी दीवार सामने एक वॉल है, तो वॉल का एक कॉर्नर, मतलब हॉरिजॉन्टल एंगल ये वाला होगा जो हॉरिजॉन्टल प्लेन पर होगा, एक कॉर्नर और दूसरे कॉर्नर के बीच का एंगल।
लेकिन कंपास survey में हम कैसे एंगल मेजर करेंगे उसको मैं समझाऊंगी आपको। और जब भी मुझे डिस्टेंस मेजर करना होगा, कंपास survey करते टाइम डिस्टेंस मेजर करना होगा, वो किसकी हेल्प से करोगे? चेन या फिर टेप की हेल्प से मेजर करोगे। अब कंपास हमारे पास दो तरह की होती है, इन दोनों में आपको थोड़ा बहुत डिफरेंस जो है वो क्लियर होना चाहिए। एक होती है प्रिज्मेटिक कंपास और दूसरी आपको सामने नजर आ रही है सर्वेयर कंपास। हम इनके डिफरेंस इन दोनों डायग्राम को देखकर समझेंगे। तो देखिए, सबसे पहले जो प्रिज्मेटिक कंपास है, प्रिज्मेटिक कंपास में ध्यान से देखते रहना, इस डायग्राम को देख के आधे से ज्यादा डिफरेंस आपके क्लियर हो जाएंगे। अच्छा मैम, सर्वेयर कंपास की बात करते हैं। सर्वेयर कंपास में सबसे पहले आसान सी चीज देखिए तो इसमें एक ट्राइपॉड नजर आ रहा है, तो इसका मतलब हमारे सर्वेयर कंपास में ट्राइपॉड की रिक्वायरमेंट होती है। जब आप इससे एंगल मेजर करेंगे ट्राइपॉड चाहिए होगा, यहाँ पर ट्राइपॉड इज नॉट मस्ट, ठीक है। जो आपको डायग्राम देख के क्लियर हो रहे हैं डिफरेंस, पहले हम वो, वो वाले डिफरेंस यहाँ पर लिख लेंगे। यहाँ पर देखिए जो नीडल है वो कैसी है, क्या वो पॉइंटेड नीडल है? क्या वो जो नीडल है वो हमारे पास पॉइंटेड नीडल है? और यहाँ पर कैसी शेप है नीडल की? मैम ब्रॉड टाइप नीडल है। यहाँ पर नीडल की शेप जो है वो अलग है, इस वाले केस में नीडल की शेप अलग है। अच्छा मैम, जो प्रिज्मेटिक कंपास है, अगर आपको इस डायग्राम में दिख रहा हो, प्रिज्मेटिक कंपास में ये हमारी नीडल है और इसके बाहर एक सर्कल लगा हुआ है जिसको मैं हाईलाइट कर रही हूँ। इस सर्कल पे क्या लिखा होता है? ग्रेजुएशन, क्योंकि हमें मेजर क्या करना है, हॉरिजॉन्टल एंगल मेजर करना है। तो एंगल मेजर करना है तो मैम यहाँ पर क्या होगा, ये एक ग्रेजुएटेड सर्कल, वो सर्कल जिसपे रीडिंग्स लिखी होती हैं उसको क्या बोलते हैं, ग्रेजुएटेड सर्कल। इस केस में क्या दिख रहा है, ग्रेजुएटेड सर्कल और नीडल एक साथ अटैच है। बताइए क्या ग्रेजुएटेड सर्कल नीडल एक दूसरे एक दूसरे के साथ अटैच है? तो graduated circle is attach to needle, ऐसे बोल सकती हो, is attach to needle. Graduated circle needle के साथ अटैच है। लेकिन मैम यहाँ क्या दिख रहा है, नीडल अलग है और बाहर वो सर्कल जिसमें ग्रेजुएशन मार्क है वो अलग है। तो इस केस में क्या बोल सकते हैं, graduated circle is not attach to, graduated circle is not attach to, not attach to needle. Needle से वो अलग असेंबली की तरह बिहेव कर रहा है। तो इस केस में क्या होता है, ध्यान से देखिएगा, ये नीडल और सर्कल अटैच नहीं है। अब इस ग्रेजुएटेड सर्कल और इसके बाहर आपको दिख रहा है एक और बॉक्स लगा है जिसके साथ आप क्या देख रहे हो, एक आई वेन है जहां से आप साइट करेंगे और यहाँ पर ऑब्जेक्ट वेन है जहां से जिस भी पॉइंट को हमने देखना होगा। मान लो यहाँ रेंजिंग रोड रखी है, अब रेंजिंग रोड यहाँ से उठा के मैंने इस डायरेक्शन में शिफ्ट कर दी, तो मैम आपको क्या करना पड़ेगा, आई वेन और ऑब्जेक्ट वाली जो वेन है उसको इस तरीके से घुमाना पड़ेगा उस डायरेक्शन में जहां रेंजिंग रोड है। अभी यहाँ पर है तो मैम ये सीधा ऐसे देख रहे हो, अगर रेंजिंग रोड यहाँ होती तो आप इसको इस डायरेक्शन में घुमाओगे। तो इसका मतलब मैम जब line of sight, line of sight मतलब आई वेन और ऑब्जेक्ट वेन से किसको देखना होगा, रेंजिंग रोड को। तो आप इस कंपास को ऐसे जब घुमाओगे तो इसमें जो बाहर वाली असेंबली है, ये बाहर वाली असेंबली मतलब जिसके साथ आई वेन और ऑब्जेक्ट वेन लगा हुआ है वो रोटेट होगा, लेकिन उसके रोटेशन से हमारी नीडल को कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। तो इसका मतलब मैं क्या बोल सकती हूँ, ग्रेजुएटेड सर्कल और नीडल यहाँ पर डिफरेंट असेंबली है। क्लियर हुआ ये पॉइंट कि मैम यहाँ पर क्या होगा, जब लाइन ऑफ साइट घूमेगी उसके साथ नीडल नहीं घूमेगी, जब लाइन ऑफ साइट घूमेगी उसके साथ नीडल नहीं घूमेगी। लेकिन ये जो लाइन ऑफ साइट, जब मैम आप अलग अलग जगह रेंजिंग रोड को रखते जाओगे, इस बॉक्स को घुमाते जाओगे, लाइन ऑफ साइट के साथ कौन रोटेट होगा, ये ग्रेजुएटेड सर्कल। तो इसमें देखो क्या होता है, ये वाला बाहर वाला बॉक्स और ग्रेजुएटेड सर्कल दोनों क्या होते हैं, अटैच होते हैं, नीडल अलग से बिहेव करती है। इस वाले केस में ग्रेजुएटेड सर्कल और नीडल अटैच होते हैं और ये बाहर वाला बॉक्स जो होता है ये हमारा एक डिफरेंट असेंबली की तरह बिहेव करता है। मतलब इसमें क्या होगा मैम, इस केस में जब आप लाइन ऑफ साइट सामने वाले ऑब्जेक्ट को देखने के लिए ऐसे बॉक्स को घुमाओगे तो ग्रेजुएटेड सर्कल और नीडल को कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। तो इसमें मैम ये बाहर वाला अलग है, ये दोनों अटैच हैं, इसमें ये अंदर वाला अलग है और ये बाहर के दोनों सर्कल एक दूसरे के साथ अटैच है। तो इसको टेक्निकल आप ऐसे बोल सकते हो कि इस केस में लाइन ऑफ साइट जो होगी, जब लाइन ऑफ साइट को आप रोटेट करोगे उसके साथ ग्रेजुएटेड सर्कल रोटेट नहीं होगा। इसमें जब लाइन ऑफ साइट रोटेट होगी तो ग्रेजुएटेड सर्कल रोटेट होगा। क्लियर हो गया? एक बस आपको समरी दे रही हूँ क्या क्या होता है इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। अब इंपॉर्टेंट ये है, मुझे बताइए प्रिज्मेटिक कंपास कौन सी बियरिंग मेजर करती है, जो लोग पहले से थोड़ा बहुत पढ़कर आए हैं, I hope आप आंसर कर पाओगे कि आपका ग्रेजुएटेड कम, प्रिज्मेटिक कंपास और सर्वेयर कंपास कौन कौन सी बियरिंग मेजर करती है। तो प्रिज्मेटिक कंपास मेजर करती है होल सर्कल बियरिंग, मतलब जब ये एंगल मेजर करेगी तो ये जीरो से 360 डिग्री के बीच का एंगल मेजर करेगी, मतलब जीरो से 360 इस फॉर्म में एंगल बताएगी, 90, 180, 120 ऐसे। लेकिन जो सर्वेयर कंपास है इसमें जो हमारा एंगल रहेगा, इसमें जो हमारी एंगल की रेंज रहेगी वो क्या रहेगी, जीरो टू नाइन्टी डिग्री। मतलब एक अगर हम चार क्वाड्रेंट बनाते हैं तो किसी एक क्वाड्रेंट में मिनिमम एंगल जीरो डिग्री होता है और मैक्सिमम नब्बे डिग्री होता है। तो ये जो बियरिंग मेजर करती है सिर्फ एक क्वाड्रेंट की फॉर्म में करती है। वेरी गुड, सही आंसर बता रहे हो। तो ये हमारा क्वाड्रेंटल बियरिंग को मेजर करती है। तो मेन मेन हमने डिफरेंस देख लिए। तो इन दोनों कंपास की हेल्प से हम क्या मेजर कर सकते हैं, हम एंगुलर मेजरमेंट ले सकते हैं। ठीक है, अब इसके बाद हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस की। इसके बाद हम कुछ बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस की। तो इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस पे अब ध्यान से सुनते जाना, अब ध्यान से सुनते जाना, और अगर आपको आंसर आता है तो आपने आंसर बताते जाना है। तो सबसे पहले बात आती है मेरिडियन क्या होता है। तो अब मैं यहाँ लिख नहीं रही हूँ, आप इसके बाद बुक में जब पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। मान लीजिए ये मैंने अर्थ ड्रॉ कर ली। अर्थ का शेप क्या बताया था आप लोगों को फर्स्ट क्लास में, बताइए अर्थ का शेप क्या बताया था आपको?
तो मैंने यहाँ पर अर्थ का शेप ड्रॉ कर लिया। मान लीजिए ये हमारा ट्रू नॉर्थ है, ये ट्रू साउथ है। ये ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ का मतलब क्या है? आपको पता है कि अर्थ इस तरीके से, अर्थ इस तरीके से है और एक इमेजिनरी लाइन मैं ऐसे बना रही हूँ, अर्थ अपनी एक्सिस के अबाउट घूम रही है, है ना। एक तो है कि अर्थ सन के अराउंड घूम रही है, उसकी बात नहीं कर रही। जो दिन और रात हो रहे हैं, अर्थ अपनी ही एक्सिस के अबाउट ऐसे गोल चक्कर लगा रही है। तो अर्थ अपनी ही एक्सिस के अबाउट चक्कर लगा रही है, जिस एक्सिस के अबाउट वो घूम रही है वो एक्सिस अर्थ से जहां से इमेजिनरी नॉर्थ और साउथ से पास होती है वो एक्सिस हमेशा सेम ही रहेगी, वो एक्सिस हमेशा सेम ही रहेगी। तो ये दो पॉइंट्स, ये जो दो इमेजिनरी पॉइंट्स जो इस एक्सिस से कट होते हुए जा रहे हैं, मैंने इसको बोल दिया वेरी गुड, ऑब्लेट स्फेरॉइडल होता है। तो ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ, या फिर इसी को हम बोलते हैं जियोग्राफिकल नॉर्थ, इसी को हम बोलते हैं जियोग्राफिकल नॉर्थ और जियोग्राफिकल साउथ। जिस एक्सिस के अबाउट अर्थ घूम रही है वो एक्सिस कभी भी चेंज नहीं होगी। जियोग्राफिकल नॉर्थ और जियोग्राफिकल साउथ की पोजीशन हमेशा फिक्स है। अब हमारे पास पहला टर्म आता है ट्रू मेरिडियन क्या होता है, ध्यान से सुनिएगा। अब क्या हुआ मैम, मान लीजिए ये मैंने कोई एक ए पॉइंट कंसीडर किया अर्थ के सरफेस के ऊपर, बोलेंगे ए पॉइंट पर ट्रू मेरिडियन क्या है। तो ए पॉइंट से आपको क्या करना है, ए पॉइंट से आपको एक लाइन बनानी है जो ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ से मिलती हुई हो। तो ट्रू मेरिडियन का मतलब क्या होगा मैम, ए पॉइंट पर एक इमेजिनरी लाइन जो आप ड्रॉ करें जो ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ और उस पॉइंट से पास हो रही हो। तो मतलब मैम एक ऐसी लाइन, एक ऐसी इमेजिनरी लाइन जो ट्रू नॉर्थ उस पॉइंट और ट्रू साउथ को ज्वाइन करे, इसको हम लोग बोल देते हैं ट्रू मेरिडियन। मेरिडियन क्या होता है, ये सिर्फ हमें डायरेक्शन बताता है। तो हम सिंपल क्या याद रख सकते हैं, हम यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, जो हमारा सबसे पहली टर्म हो गई वो हो गई ट्रू मेरिडियन। ट्रू मेरिडियन मतलब जो हमारी लाइन ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ को ज्वाइन करने वाली लाइन होगी किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर, वो ट्रू मेरिडियन हो जाएगा। अब आप लोग जानते हैं कि अर्थ का मतलब अर्थ की अपनी कुछ मैग्नेटिक फील्ड है, अर्थ के अंदर एक मैग्नेट है, कोर में एक मैग्नेट है, है ना। तो मैग्नेटिक फील्ड की वजह से क्या होता है, अर्थ का एक मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ भी होता है। अब मुझे ये बताओ, जब हम कंपास की हेल्प से एंगल मेजर करते हैं, कंपास की हेल्प से जब हम एंगल मेजर करते हैं तो इसमें जो नीडल होती है ना कंपास में, ये जो नीडल होती है ये मुझे जब मैं कंपास को कहीं पर भी रखूंगी ना साइड पर जाकर, तो ये नीडल ना अपने आप किसी एक डायरेक्शन की तरफ डिफ्लेक्शन दिखा देगी, कोई भी एक डायरेक्शन की तरफ। तो जिस भी डायरेक्शन को ये नीडल दिखाती है वो डायरेक्शन, जैसे अभी ऐसे है ना, तो इसका मतलब ये डायरेक्शन क्या है, मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ। ये इसने मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ दिखाया। तो मैं क्या बोलना चाह रही हूँ कि अर्थ की एक तो हो गई जिस एक्सिस के अबाउट वो घूम रही है, लेकिन अर्थ का एक मैग्नेटिक इफेक्ट की वजह से मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ भी होता है, जिसकी पोजीशन कभी फिक्स नहीं होती क्योंकि ये कभी भी चेंज हो सकता है। तो मान लेते हैं यहाँ पर इस तरीके से ड्रॉ कर लेती हूँ ताकि आपको ज़्यादा बेटर क्लियर हो जाए। आगे चलकर हम इसी तरीके से मेरिडियन दिखाएंगे। तो मान लीजिए ये ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ को ज्वाइन करने वाली लाइन ट्रू मेरिडियन। अगर मैं बोलूँ मैग्नेटिक नॉर्थ वाली लाइन ये थी और मैग्नेटिक साउथ वाली लाइन ये थी, तो अर्थ सरफेस पर मैग्नेटिक नॉर्थ किसी पर्टिकुलर पॉइंट और मैग्नेटिक साउथ को ज्वाइन करने वाला ये जो लाइन है इसे क्या बोलेंगे? मैग्नेटिक मेरिडियन बोलेंगे। तो दूसरी टर्म आ गई मैग्नेटिक मेरिडियन। डिफरेंस क्या आया इसमें कि मैम अर्थ का अपना एक मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक इफेक्ट की वजह से अर्थ का एक मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ होता है, उनको ज्वाइन करने वाली लाइन मैग्नेटिक मेरिडियन होगी। तो मेरिडियन का मतलब क्या है? जो सिर्फ डायरेक्शन बता रहा है कि ट्रू नॉर्थ वाली साइड डायरेक्शन है या मैग्नेटिक नॉर्थ वाली साइड डायरेक्शन है। तो ये मैग्नेटिक नॉर्थ और ये मैग्नेटिक साउथ हो गया। क्लियर हो गया सभी को ये दोनों डेफिनेशन? अब अब अगर मैम आप जब एंगल मेजर करोगे, अगर आप एंगल मेजर कर रहे हो, मान लीजिए आपका कोई लाइन यहाँ पर ए और बी है, अगर आप ट्रू मेरिडियन को रेफरेंस मानकर, मतलब ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ वाली डायरेक्शन को रेफरेंस मानकर एंगल मेजर करोगे तो इस एंगल को क्या नाम देते हैं बताओ? अगर यहाँ से एंगल मेजर करेंगे तो इसको क्या नाम देंगे मैम? True bearing. बियरिंग की जब हम बात करते हैं, बियरिंग की जब हम बात करते हैं तो बियरिंग का मतलब होता है एंगल, ठीक है। वहीं पर अगर आप मैग्नेटिक नॉर्थ को रेफरेंस मानकर, रेफरेंस की बात क्या है अभी समझा दूंगी आपको थोड़ा सा, तो मैग्नेटिक नॉर्थ से जब आप एंगल मेजर करोगे तो उसको क्या बोलेंगे? Magnetic bearing. बियरिंग का मतलब है एंगल। तो मैम अगर ट्रू मेरिडियन को मैंने रेफरेंस माना, ट्रू मेरिडियन रेफरेंस माना तो एंगल बन गया ट्रू बियरिंग। मैग्नेटिक मेरिडियन को रेफरेंस माना तो एंगल बन गया मेरे पास मैग्नेटिक बियरिंग। क्लियर हो गया? क्लियर हो गया सभी को बियरिंग क्या होता है? तो इसका मतलब है मैम जब भी हम साइट पर जाते हैं हम तो कंपास को लेकर जाते हैं और कंपास हमें मैग्नेटिक नॉर्थ और साउथ की डायरेक्शन दिखाता है, तो हम कंपास की हेल्प से हमेशा कौन सी बियरिंग मेजर कर रहे हैं? आंसर करोगे, कंपास की हेल्प से हम हमेशा कौन सी बियरिंग मेजर कर रहे हैं? इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब है कंपास की हेल्प से हम हमेशा मैग्नेटिक बियरिंग को ही मेजर कर रहे हैं। अच्छा, अब एक और पॉइंट आता है मैम यहाँ पर, क्या ये मैग्नेटिक नॉर्थ हमेशा इस तरफ होगा? तो मैं बोलूंगी नहीं, मैग्नेटिक नॉर्थ की पोजीशन जो है वो टाइम के साथ साथ चेंज हो सकती है, जगह के साथ साथ चेंज हो सकती है। तो मान लीजिए ये आपने ट्रू नॉर्थ और ये ट्रू साउथ दिखा दिया, और दूसरी कंडीशन फिर से यहाँ ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमारे पास, ये हमारे पास ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ, ये ट्रू मेरिडियन आ गया। तो ऐसा भी हो सकता है कि हमारा मैग्नेटिक नॉर्थ जो है उसकी डायरेक्शन कुछ इस तरफ हो, और ऐसा भी हो सकता है कि मैग्नेटिक नॉर्थ की डायरेक्शन हमारी कुछ इस तरफ हो।
अच्छा, अब देखिए, अब ध्यान से सुनना, जिन लोगों को टर्म्स पता है तो आप बताना, इनके बीच जो हॉरिजॉन्टल एंगल बन रहा है उसे हम क्या एंगल कहते हैं? मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ। अब देखिए, तो मैम आपने ट्रू मेरिडियन दिखा दिया एक, तो एक हमें मैग्नेटिक मेरिडियन दिखा दिया। इन दोनों के बीच जो ये हॉरिजॉन्टल एंगल आप बना रहे हो कि मैग्नेटिक नॉर्थ कभी इस डायरेक्शन में भी हो सकता है, हो सकता है कभी यहाँ हो। तो मैग्नेटिक, मैं बताती हूँ मैग्नेटिक, अ, मेरिडियन का क्या रहता है कि वो कैसे चेंज करेगा। जैसे अर्थ जो है अपनी एक्सिस के अबाउट घूमेगी तो भी मैग्नेटिक फील्ड में इफेक्ट आएगा। जब मैग्नेटिक फील्ड में इफेक्ट आएगा तो मैग्नेटिक नॉर्थ साउथ की पोजीशन शिफ्ट हो जाएगी। अर्थ जब सन के अराउंड घूमेगी तो भी मैग्नेटिक फील्ड में इफेक्ट आएगा, तो फिर से मैग्नेटिक बियरिंग चेंज हो सकती है। तो मैग्नेटिक मेरिडियन जो है अपनी जगह से शिफ्ट होता रहता है, ये हमेशा फिक्स नहीं रहता। लेकिन जो ट्रू मेरिडियन है, क्योंकि वो वो एक्सिस है जिस एक्सिस के अबाउट अर्थ रोटेट कर रही है, तो वो तो हमेशा सेम रहेगी। तो मतलब हम यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, जो मैग्नेटिक मेरिडियन है, एम एम से रिप्रेजेंट कर रही हूँ मैग्नेटिक मेरिडियन, इसकी पोजीशन जो है, इसकी पोजीशन इज नॉट फिक्स, इसकी पोजीशन फिक्स नहीं है, it will change with time. ठीक है। अच्छा आप बताओ, यहाँ पर इन दोनों के बीच में जो हॉरिजॉन्टल एंगल बन रहा है, ये डायरेक्शन आ गई ईस्ट, ये डायरेक्शन आ गई वेस्ट, इस एंगल को क्या बोलते हैं? बिल्कुल बिल्कुल बोल सकते हैं सोनू, ये डायरेक्शन ईस्ट है, ये डायरेक्शन वेस्ट है। तो अब हम इन दोनों के बीच जो एंगल बना रहे हैं इसे हम लोग क्या बोलते हैं? मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन या फिर डिक्लाइनेशन। इस एंगल को क्या बोलेंगे? मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन या सिंपल अकेला डिक्लाइनेशन भी बोल सकते हो, जिसको हम डेल्टा से डिनोट करेंगे या डेल से डिनोट करेंगे। अगर मैग्नेटिक नॉर्थ ट्रू नॉर्थ से टुवर्ड वेस्ट है, वेस्ट की साइड है, तो इसको क्या बोल देते हैं? Western declination. अगर ये टुवर्ड ईस्ट, ईस्ट की साइड है, तो इसको क्या बोल देते हैं? Eastern declination. तो अगर मैग्नेटिक नॉर्थ ईस्ट की डायरेक्शन में होगा तो उसका नाम हो जाएगा ईस्टर्न डिक्लाइनेशन, इसको आप डेल ई से डिनोट कर सकते हो, और इसका नाम हो जाएगा वेस्टर्न डिक्लाइनेशन, क्योंकि वेस्ट की तरफ मैग्नेटिक डिक्लाइन, मैग्नेटिक नॉर्थ आ रहा है, तो ये बन गया वेस्टर्न डिक्लाइनेशन। क्लियर हो गया आप लोगों को? बताइए वेस्टर्न डिक्लाइनेशन। अब यहाँ से ना एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन में ईस्टर्न और वेस्टर्न में कौन सा पॉजिटिव होता है, कौन सा नेगेटिव होता है। आपको यहाँ से कोई फॉर्मूला नहीं रटना है कि ये पॉजिटिव है तो वैल्यू निकालने के लिए हमेशा प्लस करेंगे या नेगेटिव है तो माइनस करेंगे। आपसे जो चीज़ पूछी जाती है उसके लिए आप कैसे ध्यान रखिएगा, क्योंकि वेस्टर्न डिक्लाइनेशन है। देखो अगर मैं इसको पॉजिटिव एक्स एक्सिस मानूं, क्या ये नेगेटिव साइड होती है एक्स एक्सिस की?
जब भी हम एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस लेते हैं तो प्लस एक्स और माइनस एक्स लेते हैं, तो इसका मतलब मैम ईस्ट वाली साइड जो है वो पॉजिटिव एक्स एक्सिस होती है और वेस्ट वाली साइड नेगेटिव एक्स एक्सिस। तो आप इसको इस तरीके से याद रख सकते हो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से कि हमारा जो वेस्टर्न डिक्लाइनेशन होता है इसी को हम और क्या बोलते हैं, इसी को हम नेगेटिव डिक्लाइनेशन भी बोलते हैं, और ईस्टर्न डिक्लाइनेशन को हम पॉजिटिव डिक्लाइनेशन भी बोलते हैं। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। अब यहाँ से क्वेश्चन किस तरीके के आते हैं वो भी बताती हूँ। अब मान लीजिए कोई एक survey लाइन है, कोई एक survey लाइन है, मैंने यहाँ पर ड्रॉ कर दी और यहाँ पर भी ड्रॉ कर दी। ठीक है, इस survey लाइन को नाम दे दिया ए बी और यहाँ पर एक survey लाइन को नाम दे दिया ए बी। मतलब जब मैं साइट पर गई मैम, साइट पर जाकर मैंने इस बी पॉइंट के बी पॉइंट को साइट किया है। कंपास में जो नीडल थी उसने जो डायरेक्शन दिखाई वो पिंक वाली लाइन है, और मैम ये जो वाइट वाली लाइन है ये मैंने इस पॉइंट का एंगल मेजर करना था। तो जो मैं survey लाइन बोल रही हूँ मतलब जिस डायरेक्शन की तरफ मैं साइट कर रही हूँ जहां का मैंने एंगल मेजर करना है। अब देखिए आपने अभी बियरिंग पढ़ी तो आपने पढ़ा कि मैम ट्रू नॉर्थ से survey लाइन तक का एंगल क्या होता है, ट्रू बियरिंग होता है। मैग्नेटिक नॉर्थ से survey लाइन का जो एंगल होता है वो क्या होता है, मैग्नेटिक बियरिंग होता है। तो इस डायग्राम को देखकर, इस डायग्राम को देखकर अगर मैं आपसे पूछूं कि क्या आप ईस्टर्न डिक्लाइनेशन निकाल सकते हो, अगर मैं आपको ऐसा डायग्राम बनाकर दूं तो क्या आप ईस्टर्न डिक्लाइनेशन निकाल सकते हो? अभी देखेंगे, कन्वर्जन सीखेंगे, अभी बियरिंग में कन्वर्जन सीखेंगे, टेंशन मत लो। तो मैम बिल्कुल निकाल सकते हैं। इस डायग्राम से दिख रहा है कि डिक्लाइनेशन किसके बराबर होगा, true bearing minus magnetic bearing. तो क्या हमें यही फॉर्मूला याद रखना है ईस्टर्न डिक्लाइनेशन के लिए? तो मैं बोलूंगी नहीं, डोंट रिमेंबर फॉर्मूला, कोई भी फॉर्मूला अभी हम याद नहीं रखेंगे, उसके बिना ही हम लोग अपने क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। लेकिन अगर हम डायग्राम बना लेते हैं तो हम किसी भी सवाल को सॉल्व कर पाएंगे, और ये बनाना आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। और इस केस में भी मैम मैग्नेटिक नॉर्थ से survey लाइन का angle magnetic bearing, true north से survey लाइन का एंगल ट्रू बियरिंग। अब मैं पूछूं आपसे, क्या आप वेस्टर्न डिक्लाइनेशन निकाल सकते हो? क्या वेस्टर्न डिक्लाइनेशन निकाल सकते हो? तो करेक्ट आंसर क्या होगा, बिल्कुल निकाल सकते हैं। मैग्नेटिक बियरिंग में ट्रू बियरिंग को माइनस कर देंगे तो हमारे पास वेस्टर्न डिक्लाइनेशन आ जाएगा। अब जब क्वेश्चंस करेंगे तो हम इसको अप्लाई करके देखेंगे। तो अभी मुझे पता चल गया मेरिडियन क्या होता है। मेरिडियन का मतलब होता है डायरेक्शन, उसके बाद बियरिंग का मतलब होता है एंगल। अगर आप मैग्नेटिक मेरिडियन से एंगल ले रहे हो तो मैग्नेटिक बियरिंग, ट्रू मेरिडियन से एंगल ले रहे हो तो ट्रू बियरिंग। क्योंकि मैग्नेटिक नॉर्थ की पोजीशन सेम नहीं रहती, वो चेंज होती रहती है, तो वो जो चेंज हो रहा है उस वजह से कभी ईस्ट की तरफ जाता है, कभी वेस्ट की तरफ होता है, तो दोनों के बीच जो एंगल है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, डिक्लाइनेशन। कोई बात नहीं, आज मैं कोशिश करूंगी बानी की आपकी कंफ्यूजन दूर हो जाए। अच्छा, अब हम इतनी देर से जो बात कर रहे हैं बियरिंग की, बियरिंग को जिसको मैंने बोला कि हम यहाँ पर क्या बोलते हैं, एंगल है। अब बियरिंग की थोड़ी सी कहानी को डिटेल में समझ लेते हैं। तो डिटेल में जाने से पहले आपको ये क्लियर होना चाहिए कि survey में जब भी हम क्वाड्रेंट्स कंसीडर करते हैं, ये डायरेक्शन लिख दी नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट। ये रहता है हमारा पहला क्वाड्रेंट। फर्स्ट क्वाड्रेंट में वैल्यू कहाँ से कहाँ तक रहेगी मैम? 0, 90, 180, 270 और लास्ट वाली 360। ठीक है, तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में वैल्यू 0 से 90 के बीच रहेगी, सेकेंड क्वाड्रेंट में वैल्यू 90 से 180 के बीच में रहेगी, तीसरे क्वाड्रेंट में वैल्यू हमारी 180 से 270 के बीच रहेगी और लास्ट में 270 से 360 के बीच में रहेगी। तो आप सबसे पहले ध्यान रखिए कि आपका फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ ये क्वाड्रेंट रहने वाले हैं। अब ये क्वाड्रेंट आप क्यों, मतलब गलती क्यों मैंने ये बताया, क्योंकि आप मैथ्स में इस डायरेक्शन में चलते हो, यहाँ पर डायरेक्शन हमारी ऑपोजिट है, तो ये हमारे क्वाड्रेंट्स है। अब हम बात करते हैं बियरिंग की। तो बियरिंग में हम बियरिंग को क्या बोल रहे थे, एक तो होती है मैम होल सर्कल बियरिंग और दूसरी होती है क्वाड्रेंटल बियरिंग। तो सबसे पहले देखते हैं हम होल सर्कल बियरिंग के बारे में points. Whole circle bearing, bearing मतलब एंगल, और एंगल को रिप्रेजेंट करने के दो तरीके हैं, एक आप इसको होल सर्कल बियरिंग की टर्म में लिख सकते हो और एक आप इसको क्वाड्रेंटल बियरिंग की टर्म में लिख सकते हो। तो होल सर्कल बियरिंग का मतलब कुछ नहीं है, ध्यान रखना है कि जब भी आपको ऐसे बोला जाएगा कि इस लाइन की बियरिंग इज 90 डिग्री, इस लाइन की बियरिंग इज 80 डिग्री, या ऐसे लिखा होगा ना क्वेश्चन में, देखो bearing of line, bearing of line A B is 120 degree, ऐसे लिखा हुआ है, या फिर लिखा है बियरिंग ऑफ लाइन इज 220 degree, bearing of line B C is 220 degree. Bearing लिखा है या होल सर्कल बियरिंग नहीं भी लिखा है, इस फॉर्म में जब एंगल लिखा है, मतलब मैम 0 से 360 के बीच में सीधा कोई एंगल लिखा है तो वो हमें पता है कि वो डब्ल्यू सी बी ही होगा। अब जिन्होंने पहली बार देख रहे हैं वो क्वाड्रेंटल बियरिंग समझाऊंगी तो क्लियर हो जाएगा। अब जब मैं 120 लिख रही हूं तो यहां से देखना अब कि मैं इसको कैसे रिलेट कर रही हूं, इस 120 का मतलब क्या होगा। हमें पता है पहला, दूसरा, तीसरा और फोर्थ क्वाड्रेंट ये है। ये 120 डिग्री किस क्वाड्रेंट में होगा मैम? ये 90 से 180 के बीच में आएगा 120। तो पहली चीज जो ध्यान रखनी है, होल सर्कल बियरिंग जब आप लिखते हो हमेशा आप नॉर्थ को रेफरेंस मानकर ही एंगल मेजर कर रहे हो। मतलब मैम ये नॉर्थ था, आपने यहां से एंगल मेजर किया है। दूसरी बात मैम, वो डायरेक्शन जो रहेगी वो हमेशा एंगल मेजर करने की क्या रहेगी, क्लॉकवाइज रहेगी। तो 120 डिग्री जब आप बता रहे हो तो इसका मतलब है आपने नॉर्थ को रेफरेंस माना होगा और क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एंगल मेजर किया होगा, तो ये 120 आया, इसलिए ये हमारी लाइन ए बी बन जाएगी जिसकी होल सर्कल बियरिंग क्या है, 120 डिग्री।
अगर मैम आप 220 लिख रहे हो तो ये 220 कहाँ से लेना है ये मुझे पता होना चाहिए। तो ये 220 के लिए क्या करोगे मैम, आप नॉर्थ को रेफरेंस मानो, क्लॉकवाइज में चलो। तो पहले मैं यहाँ पर सारे एंगल लिखे 180 से 270, तो कौन सा क्वाड्रेंट होगा मैम? क्लॉकवाइज जाएंगे तो तीसरा ही क्वाड्रेंट आएगा। तो इसका मतलब जब आप लिख रहे हो यहाँ पर, इसका नाम कुछ और दे दो, बी पॉइंट पहले आ गया था। तो जब आप लिख रहे हो मैम यहाँ पर ए और डी, इसको ए बी नाम दे देते हैं, इसको ए डी नाम दे देते हैं। तो मैम ये वाला लाइन मतलब नॉर्थ से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ये जो टोटल एंगल है वो हमारे पास 220 डिग्री है। तो होल सर्कल बियरिंग का मतलब है हमेशा नॉर्थ से एंगल मेजर किया है और हमेशा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में ही चलेंगे, क्योंकि हमारी मर्जी होती तो हम यहाँ से भी एंगल मेजर कर सकते थे, पर नहीं, क्योंकि जो क्वाड्रेंट्स हैं उनकी डायरेक्शन भी ये है, तो हम एंगल भी ऐसे ही मेजर कर रहे हैं। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर क्वाड्रेंटल बियरिंग की, क्वाड्रेंटल बियरिंग कौन सी कंपास मेजर करती है? अभी बताया था आपको, क्वाड्रेंटल बियरिंग कौन सी कंपास मेजर करती है बता सकते हो? अब क्वाड्रेंट से ही पता चल रहा है मैम कि यहाँ क्वाड्रेंटल बियरिंग में 0 से 90 के बीच में एंगल रहेगा। तो ये डायरेक्शन लिख दी, नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट। हर एक क्वाड्रेंट में मिनिमम एंगल 0 डिग्री होगा, मैक्सिमम एंगल 90 डिग्री होगा। तो जब हम क्वाड्रेंटल बियरिंग लिखेंगे तो इसमें भी क्या रेफरेंस लेना है, जैसे पीछे हम नॉर्थ को रेफरेंस ले रहे थे, यहाँ पर हम रेफरेंस ले सकते हैं नॉर्थ को भी और साउथ को भी। नॉर्थ और साउथ क्या, जिसको नहीं आता ध्यान से सुनना ये पॉइंट, ये आपका डिपेंड करेगा survey लाइन नियर किसके है, जो हमारी survey लाइन है वो नियर किसके है, नॉर्थ के है या फिर साउथ के है। दूसरी चीज यहाँ पर डायरेक्शन, जब हम एंगल मेजर करेंगे तो डायरेक्शन क्या हो सकती है, डायरेक्शन क्लॉकवाइज भी हो सकती है और डायरेक्शन एंटी क्लॉकवाइज भी हो सकती है। मतलब ये हो गया मैम कि यहाँ पर आप देखोगे लाइन किसके ज्यादा पास है, नॉर्थ के या फिर साउथ के। आपको बस वहां से एंगल मेजर कर लेना है, क्लॉकवाइज भी कर सकते हो, एंटी क्लॉकवाइज भी कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल आप लोग मुझे बताते जाना, अगर मैं बोल रही हूँ कि ये मैंने एक लाइन बनाई, बताओ नॉर्थ के ज्यादा पास दिख रही है या साउथ के ज्यादा नियर है? वेरी गुड, कंपास survey जो है वो हमारी ये बेयरिंग मेजर करती है, तो ये नॉर्थ के ज्यादा नियर है या साउथ के? तो साफ साफ दिखाई दे रहा है साउथ के पास है। अब जब मुझे एंगल मेजर करना है तो इस लाइन को किससे रेफरेंस मानकर करना है हमेशा? मैम मेरिडियन से करना है। तो अभी साउथ के ज्यादा पास है, आप यहाँ से यहाँ तक का एंगल मेजर कर लो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता डायरेक्शन क्लॉकवाइज हो या एंटी क्लॉकवाइज, बस ये फर्क पड़ता है कि लाइन नॉर्थ के ज्यादा पास है या साउथ के। तो साउथ के ज्यादा पास है ये ले लिया, तो इसका मतलब मैम ये एंगल हमें मेजर कर लिया थीटा।
तो जब मैं क्वाड्रेंटल बियर, बियरिंग लिख रही हूँ तो सबसे पहले मैं लिखूंगी ये लाइन किसके ज्यादा नियर थी, साउथ के ज्यादा नियर थी, तो इसको हम लिखेंगे साउथ। फिर आपने जो जितना भी एंगल यहाँ पर मेजर किया वो डायरेक्शन लिख दोगे थीटा। अच्छा, ये लाइन ईस्ट की साइड थी या वेस्ट की तरफ? मैम वेस्ट की तरफ। तो मतलब इसका जब आप क्वाड्रेंटल बियरिंग लिखोगे तो पहले लिखोगे रेफरेंस किसको माना है, फिर लिखोगे एंगल कितना मेजर किया है, फिर लिखोगे डायरेक्शन क्या थी। तो इसी तरीके से अगर मैं पहले क्वाड्रेंट में कोई लाइन ए बी बनाती और यहाँ पर एंगल थीटा टू मेजर करती तो बताओ इसको कैसे रिप्रेजेंट करना था। बता रही हूँ 270 डिग्री, देख रही हूँ आपका कमेंट, देख लीजिए। पहले क्वाड्रेंटल समझा दूं फिर इनको कन्वर्जन बता दूंगी ना। 270 डिग्री को दो तरीके से लिख सकते हैं। अच्छा, थीटा टू क्या आ जाएगा मैम? नॉर्थ को रेफरेंस माना, डायरेक्शन क्या रहेगी, कोई भी डायरेक्शन ले सकते हैं, एंगल थीटा लिख लिया और डायरेक्शन आ गई ईस्ट वाली साइड। वैसे ही मैम हमेशा क्या फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऐसे ही डिनोट किया जाएगा, तो ध्यान रखना फर्स्ट क्वाड्रेंट में ऐसे ही डिनोट किया होगा, ठीक है। सेकेंड क्वाड्रेंट में कैसे लिखेंगे मैम? अगर लाइन इस क्वाड्रेंट में होती है तो ये साउथ के ज्यादा पास है, अगर एंगल मान लो थीटा टू है तो साउथ लिख सकते हैं, डायरेक्शन लिख सकते हैं और उसके बाद आपका ये बन जाएगा सेकेंड क्वाड्रेंट का डिनोटेशन। अगर आप मैम एंगल लिखकर बताओगे, अब अगर मैं आपको बोलती हूँ साउथ थर्टी डिग्री ईस्ट, तो क्या दिमाग में आपको इमेज ये कैप्चर कर लेना है कि साउथ थर्टी डिग्री ईस्ट का मतलब है कि हमारी लाइन कहाँ पर है, सेकेंड क्वाड्रेंट में है। तो वैसे ही अगर मुझे फोर्थ क्वाड्रेंट में लिखना है तो मैं मान लो ये थीटा फोर है तो ये नॉर्थ को रेफरेंस माना, डायरेक्शन थीटा फोर और ये वेस्ट की तरफ आ गया, तो नॉर्थ थीटा फोर वेस्ट। यहाँ जो आप लोग एक गलती करते हो वो आप ईस्ट और वेस्ट से कभी भी रेफरेंस नहीं लेना है, हमेशा रेफरेंस आप इस मेरिडियन से लोगे, जो कि हमने दो ही पढ़े, ट्रू मेरिडियन, मैग्नेटिक मेरिडियन, तो रेफरेंस हमेशा हमारा वही रहेगा। अब जो आप पूछ रहे हो वो पूछ रहे हो कन्वर्जन की बात। अगर आपको ये दोनों पॉइंट समझ में आ गए तो कन्वर्जन भी क्लियर है। जैसे कि फर्स्ट एग्जाम्पल, कुछ एग्जाम्पल दे रही हूँ। फर्स्ट एग्जाम्पल 120 डिग्री अगर मैंने एंगल लिखा तो 120 डिग्री जब मैं एंगल लिख रही हूँ, क्या ये देख के पता चल गया ये तो होल सर्कल बियरिंग है, क्योंकि क्वाड्रेंटल को तो अलग तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं। तो अगर मैं बोलूँ 120 डिग्री को आपको क्वाड्रेंटल में कन्वर्ट करना है तो कैसे लिखोगे? Whole circle bearing of line A B is 120 degree. तो आप बताइए इसका क्वाड्रेंटल बियरिंग किसके बराबर होगा, कैसे निकालोगे? तो मैम क्या करेंगे, हम देखेंगे कि 120 डिग्री कहाँ पर आ रहा है। तो ऑब्वियस सी बात है मैम ये 180 था, ये 90 था, तो नॉर्थ से लेकर 120 यहाँ कहीं आएगा। तो इसका मतलब हम लाइन बना लेंगे A B line second quadrant में आ रही है। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है मैम जब हम कन्वर्जन करेंगे तो हमें ये वाला एंगल निकालना है, हमें ये वाला, ये लाइन किसके ज्यादा पास है मैम? साउथ के ज्यादा पास है। अच्छा, ये थीटा एंगल कैसे निकाल सकते हैं मैम? ये टोटल एंगल देख लो, ये टोटल कितना था? 180 था। अगर आप 180 में से 120 डिग्री को माइनस कर देते हो, 180 में से 120 को माइनस कर देते हो, तो क्या हमें ये थीटा मिल जाएगा? और डायरेक्शन क्या रहेगी मैम? टुवर्ड ईस्ट रहेगी, तो साउथ 180 माइनस 120 डिग्री ईस्ट करके आंसर आ जाएगा। तो जब भी हम कन्वर्जन करेंगे सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि जो वैल्यू हम होल सर्कल बियरिंग में लिख रहे हैं वो कौन से क्वाड्रेंट में लाई करेगी। इसका ऑपोजिट केस क्या बनता है? इसका ऑपोजिट केस क्या बनता है? आपको अगर मैं वैल्यू दे दूं नॉर्थ 30 डिग्री वेस्ट, तो इसको कन्वर्ट करके बताइए कि ये होल सर्कल बियरिंग में कितना होगा। तो मैम क्या करना है, हम पहले नॉर्थ से 30 डिग्री एंगल पर वेस्ट वाली डायरेक्शन बना लेंगे एक लाइन। तो बताओ जरा इसका होल सर्कल बियरिंग कितना होगा, बताओ इसका होल सर्कल बियरिंग कितना होगा, है ना। तो अब मैम क्या करना होगा, इसका मतलब है अगर मैं यहाँ पर ड्रॉ करूँ रफली सा, तो ये 30 डिग्री नॉर्थ से 30 डिग्री ये बन गया, और वेस्ट वाली डायरेक्शन आप ये दिखा दो। जब होल सर्कल बियरिंग बोला तो इसका मतलब नॉर्थ से आपको पूरा क्लॉकवाइज एंगल मेजर करना है। वेरी गुड। तो पूरा क्लॉकवाइज एंगल कैसे मेजर करेंगे मैम? ये पूरा एंगल यहाँ से यहाँ तक 360, 360 में आप ये वाली वैल्यू 30 डिग्री माइनस कर दोगे तो 360 में माइनस 30 डिग्री कर दो, आपको वैल्यू मिल जाएगी 330 डिग्री। तो ऐसे आप क्वाड्रेंटल बियरिंग से होल सर्कल बियरिंग में जाओगे। अब जो बाकी कुछ लोग यहाँ पर क्वेश्चन कर रहे हो, देखो वो वाले केसेस में हम कैसे लिख सकते हैं उस वैल्यू को। जैसे अगर मैं बोलूं, जैसे अगर मैं बोलूं whole circle bearing of line is 90 degree, क्या आंसर करोगे इसका? क्वाड्रेंटल बियरिंग बताओ जरा क्या लिखेंगे, क्वाड्रेंटल बियरिंग क्या लिख सकते हैं वो बता दो जरा मुझे। क्वाड्रेंटल बियरिंग क्या लिख सकते हैं मैम? हम यहाँ नॉर्थ लिख दिया, ये साउथ आ गया, ये ईस्ट आ गया, ये वेस्ट आ गया। तो मैम जब आप 90 लिख रहे हो तो इसका मतलब है कि आपने ये वाला एंगल मेजर किया और ये हमारी survey लाइन आ गई। अच्छा, ये अगर survey लाइन है, आप इसको मैम नॉर्थ 90 डिग्री ईस्ट से रिप्रेजेंट कर सकते हो। बिल्कुल, हमें तो मेनली बताना है कि ये survey लाइन कहाँ पर लाई करेगी अगर क्वाड्रेंटल बियरिंग है। लेकिन और इसको कैसे लिख सकती हूँ, जितना ये नॉर्थ के पास है उतना ही तो साउथ के भी पास है। हमने देखना होता है survey लाइन किसके ज्यादा नियर है, तो साउथ के भी उतना ही नियर है, तो साउथ लिख लिया। मैम यहाँ से भी तो 90 डिग्री अगर हम आते हैं तो भी तो सेम ही डिस्टेंस कवर करना पड़ रहा है, तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो और साउथ 90 डिग्री ईस्ट भी लिख सकते हो। सिमिलरली आप मुझे जो लोग 270 डिग्री क्वेश्चन पूछ रहे थे, तो बताओ 270 डिग्री को कैसे लिख पाओगे?
अलार्म आप बताएंगे कि 270 डिग्री को कैसे लिख पाओगे? तो 270 डिग्री को हम सीधा क्या कर सकते हैं मैम, यहाँ से भी आएंगे तो भी 90 डिग्री है, यहाँ से भी आएंगे तो भी 90 डिग्री है, तो आप इसको नॉर्थ 90 डिग्री वेस्ट भी लिख सकते हैं और साउथ 90 डिग्री वेस्ट भी लिख सकते हैं। तो ये दोनों तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हो अगर आपको एंगल कुछ इस तरीके से दिया हुआ हो, जहां पर मतलब वो survey लाइन के दोनों नॉर्थ के भी बराबर ही पास है जितना वो साउथ के ज़्यादा पास है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि किसी एक लाइन के ज़्यादा नियर है। तो ये क्या है कि कन्वर्जन कैसे करते हैं क्वाड्रेंटल से होल सर्कल में और होल सर्कल से क्वाड्रेंटल बियरिंग में। फिर मैंने आपको बताया डिक्लाइनेशन भी पता चल गया होगा, I hope आपको मैग्नेटिक बियरिंग समझ में आ गया होगा, ट्रू बियरिंग आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है जो एग्जाम में पूछी जाती है, एग्जाम में जो पूछी जाती है वो डेफिनेशन की बात डिस्कस करते हैं पहले। तो ये होल सर्कल बियरिंग हो गया, ये वाली चीज, ठीक है। एंगल ऑफ डिप्रेशन या फिर जिसको बोला जाता है डिप एंगल, यहाँ से दो डेफिनेशंस है और एक क्वेश्चन है जो बहुत सारे स्टेट एग्जाम में देखने को मिलेगा। अब ध्यान से सुनना क्या है, आपको याद रखने का मतलब, अ, मतलब भूलेगा नहीं, जैसे अभी आपको बताऊंगी तो आप ध्यान से सुन लीजिएगा। मान लीजिए ये हमारा अर्थ सरफेस है, मान लीजिए ये हमारा अर्थ सरफेस है। अब मैंने क्या बोला कि अर्थ की अपनी एक मैग्नेटिक फील्ड है। अगर मैग्नेटिक फील्ड है तो हम सभी को पता है मैम ऐसे होती है एक मैग्नेट अगर आप बनाओ तो ये मैग्नेट का नॉर्थ पोल, ये मैग्नेट का साउथ पोल। जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती हैं वो नॉर्थ से निकलती हैं, साउथ पे जाकर मिलती हैं, नॉर्थ से निकलती हैं, साउथ पर जाकर मिलेंगी। तो वैसे ही अगर मैं अर्थ के आसपास ऐसी चीज इमेजिन करूं कि अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड है, तो वो भी मैग्नेट से, जो अर्थ की कोर में मैग्नेट है, नॉर्थ से निकल रही है और साउथ पे जाकर मिल रही है। तो यहाँ पर मैं क्या ड्रॉ कर रही हूँ, यहाँ पर मैं ड्रॉ कर रही हूँ मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ से जो, जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस निकल रही हैं और मैग्नेटिक नॉर्थ से निकलकर साउथ पर जाकर मिल रही है। जो लाइंस मैंने यहाँ बनाई ये वही मैग्नेटिक फील्ड लाइन है। ये क्या बनाया मैंने, मैग्नेटिक फील्ड लाइन, ठीक है। आप ध्यान से देखिएगा क्या बोल रही हूँ मैं यहाँ पर। अब देखना आपने क्या किया, आप यहाँ पर इसको क्या बोलते हैं मैम, पोल्स बोलते हैं, ये तो सबको पता है। ये हमारा नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, और यहाँ से जाने वाली जो लाइन है क्या इसको इक्वेटोरियल एक्सिस बोलते हैं या इसको इक्वेटर बोलते हैं, ये तो सभी को पता होगा। तो अब आपने क्या किया मैम, आप पोल्स पर जाइए, सबसे पहले बोल रही हूँ पोल्स पर जाइए, ठीक है। पोल्स पर गए आप अपनी कंपास को लेकर, तो कंपास में जो नीडल है वो कौन सी डायरेक्शन दिखाएगी, वो मैग्नेटिक नॉर्थ की डायरेक्शन दिखाएगी, मैग्नेटिक साउथ की डायरेक्शन दिखाएगी, मतलब जहां मैग्नेटिक फील्ड लाइन होगी वो डायरेक्शन दिखाएगी। तो जब आप पोल्स पे गए, जब आप पोल्स पे गए, आपका अर्थ सरफेस तो मैम ये है, अर्थ सरफेस तो ये है, अर्थ सरफेस के साथ मैग्नेटिक फील्ड लाइन ने कितना डिग्री का एंगल बनाया बताओ, अर्थ सरफेस के साथ मैग्नेटिक फील्ड लाइन ने कितना डिग्री का एंगल बना है? इस डायग्राम में क्या नजर आ रहा है? क्या वो 90 डिग्री दिख रहा है? बिल्कुल दिख रहा है। अच्छा मैम, यहाँ पर अर्थ सरफेस कुछ इस तरीके से है, मतलब अगर मैं खड़ी होंगी तो हम ऐसे करके खड़े होंगे इस तरीके से। यहाँ पर अगर हम देखें तो मैम ये अर्थ सरफेस है, मैग्नेटिक फील्ड लाइन कैसे जा रही है मैम? इसके पैरेलल जा रही है। अगर ये अर्थ सरफेस है, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइन है, इन दोनों के बीच यहाँ पर इक्वेटर में कितना एंगल बना? इन दोनों के बीच यहाँ पर इक्वेटर में कितना एंगल बना? पैरेलल जा रही है मैम, जीरो डिग्री बना। तो अर्थ की मैग्नेटिक फील्ड लाइन या मैग्नेटिक फ्लक्स के साथ अर्थ के सरफेस का जो एंगल बनता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं? उसे हम लोग क्या बोलते हैं? डिप एंगल बोलते हैं या डिप्रेशन एंगल बोलते हैं, एंगल ऑफ डिप्रेशन बोलते हैं। तो आप क्या बोलोगे कि डिप एंगल की वैल्यू कितनी होती है? इक्वेटर पे जीरो होती है, पोल्स पे 90 डिग्री होती है, और इक्वेटर से पोल्स पे जब जाओगे तो जीरो से 90 डिग्री की तरफ वेरी करती जाएगी, तो इंक्रीज होती जाएगी जीरो से 90। तो सेम चीज क्या है, तो मैम साउथ पर भी 90 है, यहाँ जीरो है, जब यहाँ से यहाँ की तरफ आओगे तो इंक्रीज होती जाएगी फ्रॉम जीरो टू 90 डिग्री ये वैल्यूज। अब पेपर में एक चीज तो पूछी जाती है कि डिप एंगल की वैल्यू इक्वेटर और पोल्स पे क्या होती है। दूसरी चीज जो पूछी जाती है आइसोक्लिनिक और एक्लिनिक लाइंस क्या होती हैं, इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जाता है। तो अब क्या किया आपने, ये अर्थ सरफेस पर आपने अलग अलग पॉइंट पर हो। अब जैसे आप इतनी अलग अलग जगह से अभी क्लास देख रहे हो, मैंने सबके सबको बोला कि आप अपनी अपनी जगह पर डिप एंगल की वैल्यू देखो कि कितनी है। तो अब देखो आपने क्या किया, the line passing through a point on earth surface at which the dip angle is same. तो मैम आपको पता है, देखो सीधी सी बात दिख रही है, इक्वेटर पे जीरो थी, पोल्स पे मैम 90 डिग्री थी, तो यहाँ पर कहीं मान लेते हैं हम 60 डिग्री वैल्यू है, यहाँ पर कहीं मान लेते हैं मैम 60 डिग्री वैल्यू है, ठीक है। तो अर्थ सरफेस पे सेम डिप एंगल ज्वाइन करने वाली इमेजिनरी लाइन, जहां पे भी डिप सेम था उसको क्या बोल दिया, आइसोक्लिनिक लाइन। मैम ये हमने 90 डिग्री वाली लाइन को ज्वाइन कर दिया, यहाँ भी 90 था, यहाँ भी, ये भी आइसोक्लिनिक लाइन। मैम यहाँ पर भी 0 डिग्री था इक्वेटर पे, यहाँ भी 0, यहाँ भी 0, तो ये कौन सी लाइन हुई, आइसोक्लिनिक लाइन। तो जहां पर डिप सेम होगा वो आइसोक्लिनिक लाइन हो जाएगी। और आपकी these are those isoclinic line, ये वाली कौन सी लाइन है, these are those isoclinic line which pass through the. अब देखो आइसोक्लिनिक का ही एक और फॉर्म होता है एक्लिनिक लाइन। एक्लिनिक किसको बोलेंगे मैम, वो आइसोक्लिनिक लाइन जो जीरो डिप एंगल को ज्वाइन कर रही है। और मुझे पता है पूरे अर्थ सरफेस में सिर्फ एक लाइन है जो इक्वेटर से जाती है जहां पर डिप जीरो होता है, इसको हमने क्या नाम दे दिया, एक्लिनिक लाइन। तो आइसोक्लिनिक और एक्लिनिक में याद रखना कि सेम डिप वाले को, सेम डिप एंगल वाले पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली लाइन क्या होती है, आइसोक्लिनिक। यहीं से दो अलग नाम जो आपको ध्यान रखने हैं, एक होता है आइसोगोनिक और एक होता है एगोनिक। कोई बता सकता है आइसोगोनिक लाइन क्या होती है?
इलेक्ट्रिक पोल के पास इसलिए होता है क्योंकि जहां पर भी करंट कैरिंग वायर्स हैं या फिर जहां पे भी अलकनंदा जहां भी करंट जा रहा है, ठीक है, तो आपने अगर प्लस टू में देखा होगा तो फिजिक्स में आपने ये पढ़ा होगा, मान लो ये करंट कैरिंग वाली वायर्स है, जहां पर भी कुछ इस तरीके का सिस्टम है, इसके आसपास कुछ कुछ मैग्नेटिक फील्ड होती है, तो आप मैग्नेटिक फील्ड लाइन दिखाया करते थे। तो जहां पर भी इलेक्ट्रिक वाली वायर्स आपको पास से जाती हुई दिखाई देंगी तो उसकी आसपास एक मैग्नेटिक फील्ड होती है करंट के पास होने की वजह से। तो उस मैग्नेटिक फील्ड के इफेक्ट की वजह से जहां पे भी आपके पास ऐसी चीज आएगी कि आसपास में करंट है या मैग्नेटिक फील्ड किसी अलग रीजन की वजह से है, तो हमारी नीडल तो अर्थ का मैग्नेटिक इफेक्ट दिखा ही नहीं पाएगी, वो तो पास वाली इलेक्ट्रिक वायर का मैग्नेटिक फील्ड की वजह से उसका नॉर्थ शो कर देगी। तो अगर वो गलत डायरेक्शन दिखा देगी तो एरर आ जाएगा, इस वजह से वो प्रॉब्लम आती है, है ना। Very good, declination, very good, सही बताया। आइसोगोनिक क्या होगा? सेम डिक्लाइनेशन वाले पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली लाइन। पूरे अर्थ सरफेस पे आपने जहां जहां डिक्लाइनेशन निकाला, जहां पर डिक्लाइनेशन सेम था वो आइसोगोनिक, और इसी का ही एक फॉर्म आता है एगोनिक लाइन, जहां पर भी डिक्लाइनेशन जीरो हो। मुझे बताओ जरा डिक्लाइनेशन जीरो कहां पर होगा? जिन पॉइंट्स पर डिक्लाइनेशन जीरो होगा उनको ज्वाइन करने वाली लाइन एगोनिक लाइन। बताओ डिक्लाइनेशन जीरो कहां पर होगा? पोल्स पे होगा क्या? अच्छा इतना बता दो, पोल्स पे होगा या इक्वेटर पे होगा? पोल्स पे होगा या इक्वेटर पे होगा? जीरो डिक्लाइनेशन, एक ही लाइन होगी एगोनिक लाइन। कौन सी होगी एगोनिक लाइन जो कहां से पास हो रही है? तो मैम जीरो डिक्लाइनेशन का मतलब है अगर आप ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ ये दिखा रहे हो, इसी के साथ हमारा मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ भी सेम ही हो जाता है। मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ इसके ऊपर ही दिख रहा है आप लोगों को, तो इसका मतलब गलत हो गए आप, इक्वेटर जिसने बताया। तो इसका मतलब मैम ये जो पोल्स से जा रही है ना, नॉर्थ पोल और साउथ पोल को जो ज्वाइन करने वाली लाइन है, यही लाइन हमारी अकेली कौन सी लाइन कहलाएगी? इसी लाइन को क्या बोलेंगे? एगोनिक लाइन। इसके अलावा क्या कोई और लाइन ऐसी बनेगी जहां पर डिप एंगल जीरो दिख रहा है? इक्वेटर जो लोग आंसर कर रहे हो, इक्वेटर मतलब होता है मैम ये वाली लाइन। अब जो लोग इक्वेटर आंसर कर रहे हो, आप बता रहे हो कि ये वाली लाइन होगी मैम एगोनिक लाइन। अब मैं बोल रही हूँ ये हमारा ट्रू नॉर्थ है, ट्रू साउथ है, क्या ये वो पॉइंट है जहां पर डिक्लाइनेशन जीरो आ रहा है? नहीं। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? पोल्स। तो अगर इस तरीके से भी पूछा जाए तो आप लोग कर पाओगे इसका आंसर। क्लियर हो गया यहाँ तक? तो आइसोगोनिक, एगोनिक लाइन, आइसोक्लिनिक और एक्लिनिक लाइन, तो ये याद रखना है।
कि आ, किन पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली लाइन को आइसोगोनिक, एगोनिक और आइसोक्लिनिक कहते हैं। अब आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, जो कि आप अभी कोई सवाल भी पूछ रहे थे कि लोकल अट्रैक्शन क्या होता है। देखो लोकल अट्रैक्शन में कुछ भी मुश्किल नहीं है। आप मान लो ना आपके पास ये कंपास है, कंपास में अभी आपने देखा था बीच में एक नीडल थी इस तरीके से। अब क्या है कि ये नीडल ने ना एक डायरेक्शन दिखा दी। इस नीडल ने तो मैम जो डायरेक्शन दिखाई वो हमारी क्या थी, मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ की डायरेक्शन थी, है ना। हमने इसकी हेल्प से क्या किया, अपने एंगल जो भी मेजर करना था, मान लो यहाँ पर हमारा ऑब्जेक्ट था तो मैंने इन दोनों के बीच थीटा एंगल मेजर कर लिया। अब हुआ क्या, अगर इसी कंपास के पास, इसी कंपास के आसपास कुछ भी ऐसी चीज होती जो मैग्नेट की होती, जैसे कोई गाड़ी खड़ी है मान लो वहां पर, वो भी उसमें भी हमारा वो है स्टील है, तो कोई भी ऐसी चीज जो आपने चुंबक देखी है, मैग्नेट देखी है, जो जिससे आपने बचपन में खेला भी होगा, तो वो जिस भी चीज की वजह से इफेक्ट होती थी, वो उनमें से कोई भी चीज आपको अपनी कंपास के पास दिखाई दे रही है, तो हो सकता है ये नीडल मेरे को अलग डायरेक्शन दिखाए। अब देखो एक्चुअल डायरेक्शन ये थी, नीडल ने दिखा दी मान लो ये वाली डायरेक्शन हमारे पास होनी क्या चाहिए थी मैम, ये वाली होनी चाहिए थी, पर नीडल ने जो, अब मैं इसमें ना कलर से वो डिफ्रेंशिएट कर देती हूँ, ये वाली डायरेक्शन थी जो एक्चुअल में इसको दिखानी चाहिए थी, पर क्या हुआ मैम, आपने जो ऑब्जेक्ट रखा था यहाँ था, आपने तो ये थीटा एंगल बता दिया इसका आंसर, पर होगा क्या, आपको एक्चुअल में मेजर करना चाहिए था थीटा टू। हुआ क्या, नीडल ने जो डायरेक्शन मेजर करके बताई वो डायरेक्शन एक्चुअल से अलग डायरेक्शन क्यों हो गई, क्योंकि जब हम कंपास को साइड पर लेकर गए तो वहां पर कहीं पर करंट कैरिंग वायर्स थी, आपने वॉच पहनी हुई थी, कुछ भी लोहे का था, कुछ भी गाड़ियां खड़ी थी, तो इसने अलग डायरेक्शन दिखा दी। तो हम जो एंगल मेजर करके आएंगे वो कौन सा करके आएंगे, हमें थोड़ी ना पता है वहां पर कितना लोकल अट्रैक्शन है जब हम मेजरमेंट कर रहे हैं। तो हम मैम मेजर करके ये वाला एंगल आ गए और इस वजह से हमारी एंगल में कुछ ना कुछ गलती हुई होगी, कुछ ना कुछ एरर आया होगा, और आसपास के मैग्नेटिक सब्सटेंसेस की वजह से हमारी नीडल अलग डायरेक्शन दिखा देती है, उनकी तरफ अट्रैक्ट हो जाती है। इसीलिए लोकल सब्सटेंसेस की वजह से जो नीडल अट्रैक्ट हो रही है उसको क्या बोल दिया, लोकल अट्रैक्शन। क्योंकि लोकल जो आसपास की चीजें हैं उनकी वजह से अगर वो अट्रैक्ट हो रही है, उसकी डायरेक्शन चेंज हो रही है, तो दैट इज लोकल अट्रैक्शन. अब मैम साइट पर जब गए तब तो हमें पता नहीं चला कि लोकल अट्रैक्शन था या कितना एरर आ रहा है, तो हमें पता कैसे चलेगा कि इस जगह पर लोकल अट्रैक्शन थी भी या नहीं थी? वो तब पता चलेगा जब आप लोग उस एंगल को मेजर करके आ गए होंगे और आपने अपने पास सारी वैल्यूज को लिखा होगा। कैसे, अब ध्यान से सुनना, लोकल अट्रैक्शन कैसे पता चलेगी वो समझने के लिए मान लेते हैं ये मैंने चार क्वाड्रेंट्स दिखाए, ये हमारा स्टेशन ए है, मैंने यहाँ पर कंपास को रखा था और कंपास में नॉर्थ और साउथ की डायरेक्शन ये नजर आ रही थी, मैग्नेटिक नॉर्थ मान लो, मैग्नेटिक साउथ मान लो।
मैं मान लेते हैं बी पॉइंट ये था, तो आपने इस रेफरेंस लाइन के विद रिस्पेक्ट टू क्या करना है, इस रेफरेंस लाइन के with respect to ma'am B point पर एक एंगल मेजर कर लिया। ध्यान रहे जब भी हम कंपास की हेल्प से एंगल मेजर करेंगे तो हमेशा हम नॉर्थ को रेफरेंस मानकर और हमेशा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में करेंगे। मतलब कि जब भी हम एंगल मेजर कर रहे हैं एक्सेप्ट आपका क्वाड्रेंटल बियरिंग, हर केस हमारा यही रहेगा, डायरेक्शन हमारी नॉर्थ ही रहेगी। और एक और चीज का ध्यान रखना, क्वाड्रेंटल बियरिंग को ही रिड्यूस्ड बियरिंग बोलते हैं, जो कुछ लोग आगे पूछ रहे थे, क्वाड्रेंटल बियरिंग को ही रिड्यूस्ड बियरिंग बोलते हैं, ठीक है। अच्छा अब देखो, आपने यहाँ पर कंपास को रखा, आपने यहाँ पर एक एंगल मेजर कर लिया, इस एंगल को बोल दिया मैंने थीटा वन। अब मैम आप बी स्टेशन पर गए, अब आप बी स्टेशन पर गए और बी पर आपने यहाँ पर फिर से कंपास को रखा और ये डायरेक्शन दिखा दी नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट, ठीक है, नॉर्थ साउथ ईस्ट और वेस्ट। फिर से कंपास को रखकर नॉर्थ को रेफरेंस मानकर आपने क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एंगल मेजर किया, जो पिछला स्टेशन था वहां के लिए, उसको बोल दिया थीटा टू। तो ध्यान रहे, पहला इस केस में जो डायरेक्शन ऑफ survey है वो क्या है मैम, फर्स्ट स्टेशन हमारा ए था, इस केस में आपने फर्स्ट स्टेशन क्या लिया था, ए लिया था, और लास्ट स्टेशन क्या लिया था, बी लिया था। इसका मतलब जो आप ए बी लाइन बोल रहे हो, तो लाइन जब मैं लिख रही हूँ ए बी, तो इससे ये पता चलता है कि पहला स्टेशन जहां कंपास को रखा गया वो ए है, दूसरा जो है वो बी है। तो फर्स्ट स्टेशन पर जब आपने नॉर्थ को रेफरेंस मानकर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एंगल मेजर किया, तो इसको हम क्या बोल देंगे, वहां वहां का फोर बियरिंग। क्या बोल देंगे उस स्टेशन की, फोर बियरिंग। तो फोर बियरिंग का मतलब क्या होगा, फर्स्ट स्टेशन पर नॉर्थ को रेफरेंस मानकर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में angle is fore bearing of line क्या हो गई मैम, ए बी हो गई, क्योंकि डायरेक्शन हमारे पास ए से बी की तरफ जा रही थी। अब बी पर, अब बी पर नॉर्थ को रेफरेंस माना, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में एंगल मेजर किया, तो मैम बी पर अगेन नॉर्थ को रेफरेंस मानकर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में जो आप एंगल मेजर करोगे survey लाइन का, तो इसे क्या बोलेंगे, क्योंकि मैम ये सेकंड स्टेशन था या लास्ट स्टेशन था, इसे क्या बोलते हैं बताओ, इसे बोलते हैं back bearing of that line. और लाइन का नाम क्या है, ए बी है, क्योंकि हम प्रोसीड किस डायरेक्शन में कर रहे हैं, ए से बी की डायरेक्शन में कर रहे हैं। तो आपको ध्यान रखना है, ये फोर बियरिंग हो गया, ये बैक बियरिंग हो गया। जो फर्स्ट स्टेशन से एंगल मेजर करोगे वो फोर बियरिंग, जो सेकंड से एंगल मेजर करोगे नॉर्थ से क्लॉकवाइज डायरेक्शन में वो बैक बियरिंग। तो मैम यहाँ पर आप एक चीज नोटिस कर सकते हो, देखना ध्यान से, अगर आप इस लाइन को आगे बढ़ा दो तो अगर ये एंगल मैम यहाँ पर थीटा वन बन रहा था, अगर ये एंगल थीटा वन बन रहा था तो यहाँ पर भी तो ये एंगल थीटा वन ही होना चाहिए। ध्यान से देखना मैम, अगर ये एंगल थीटा वन है तो ये एंगल भी थीटा वन ही होना चाहिए। तो अगर मैं इन दोनों को, यहाँ से ये वैल्यू निकालना चाहूँ कि ये वैल्यू कितनी आएगी, तो क्या ये 180 डिग्री दिख रही है कि ये सीधी लाइन अगर यहाँ से जाएगी तो ये सीधी लाइन हमारे पास पूरी 180 डिग्री दिख रही है एंगल, है ना। तो ये 180 डिग्री होना चाहिए मैम अगर हम इन दोनों को माइनस करें तो इसका मतलब है हम लिख सकते हैं मैम अगर आप theta one minus theta two करते हो और मॉड का साइन लगाते हो, ना प्लस देख रहे हैं ना माइनस देख रहे हैं, तो theta one minus theta two करते हो तो ये वैल्यू किसके बराबर आ जाएगी, क्या ये 180 डिग्री के बराबर आ जाएगी, है ना। तो मैम अगर हमारी कैलकुलेशन में एंगल मेजरमेंट में कोई भी एरर नहीं है तो हम फोर बियरिंग और बैक बियरिंग को, जब भी किसी लाइन की फोर बियरिंग और बैक बियरिंग को माइनस करेंगे तो वो कितना आना चाहिए, 180 डिग्री आना चाहिए। अगर ये 180 डिग्री आ रहा है तो इसका मतलब देयर इज नो एरर और there is no local attraction. अगर ये 180 नहीं आ रहा है, fore bearing minus back bearing, तो मैम हो सकता है मान लो अगर ये लाइन यहाँ पर इस डायरेक्शन में चली जाती तो अगर आप theta one minus theta two minus करते तो ये 180 के बराबर नहीं आता। इसका मतलब उस स्टेशन पे क्या है, लोकल अट्रैक्शन है। तो अगर मुझे किसी क्वेश्चन में चेक करना है कि क्या इस स्टेशन पर एरर है या लोकल अट्रैक्शन है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, फोर बियरिंग में से बैक बियरिंग को माइनस करना है। ये फर्क नहीं पड़ता नेगेटिव आ रहा है या पॉजिटिव, तभी मॉड का साइन लगा दिया। अगर माइनस एक सौ अस्सी भी आ रहा है तो वो आपका पॉजिटिव हो जाएगा, प्लस वन एटी हो जाएगा। तो ये क्या था कि जब आप सारे एंगल मेजर करके आ गए, जब आप सारे एंगल मेजर करके आ गए उसके बाद मैम जब आपने वैल्यू देखी कि फोर बियरिंग और बैक बियरिंग को माइनस करके चेक करता हूँ, एक मिनट, फोर बियरिंग और बैक बियरिंग को माइनस करके करता हूँ चेक, तो आपने क्या देखा कि जिसमें 180 आया तो वहां कोई भी एरर नहीं है, जहां 180 नहीं आया इसका मतलब वहां पर क्या है, लोकल अट्रैक्शन है। ठीक है, ये हमें समझ में आ गया। अब अब कई बार क्या होता है, आपसे यहाँ से एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि फोर बियरिंग गिवन होता है, फोर बियरिंग हमारे पास गिवन होता है और कैलकुलेट करना होता है बैक बियरिंग, कैलकुलेट करना होता है बैक बियरिंग, तो वो कैसे निकालेंगे? एक चीज जो मुझे यहाँ से क्लियर है कि फोर बियरिंग और बैक बियरिंग का डिफरेंस मैम हमेशा क्या होना चाहिए, 180 डिग्री होना चाहिए। तो ध्यान से देखिएगा, यहाँ से न्यूमेरिकल सिंपल से पूछे जाते। तो अगर फोर बियरिंग गिवन है और उसकी वैल्यू 180 डिग्री से कम है और हमें बोला है बैक बियरिंग निकालो, अगर हमें बोला है कैलकुलेट करना है बैक बियरिंग कितना होगा और फोर बियरिंग हमें जो गिवन है वो लेस देन 180 डिग्री है, तो आप क्या करोगे मैम, अगर 180 से कम है तो बैक बियरिंग निकालने के लिए क्या करोगे, उसमें 180 डिग्री को ऐड कर दोगे।
अगर वैल्यू 180 डिग्री से मैम ज़्यादा है तो बैक बेयरिंग क्या करेंगे, जितनी भी वैल्यू हमें दे रखी है उसमें 180 को माइनस कर देंगे। तो इसका मतलब क्या हुआ, अगर एंगल 180 से कम दिया है उसमें 180 को ऐड कर दो, अगर 180 से ज़्यादा दिया है तो उसमें 180 को माइनस कर दो। इस बात का ध्यान रखना है और कुछ भी नहीं है। तो अभी मैं इसके एग्जाम्पल भी करवाने वाली हूँ आपको, बस एक और टॉपिक के बाद। सेम चीज है मैम, अगर बैक बियरिंग भी आपको 180 से कम दी है तो फोर बियरिंग निकालनी होगी, तो क्या करोगे, बैक बियरिंग में 180 को ऐड कर दोगे। सेम चीज मैम, अगर ये वाली 180 से ज्यादा दी है तो आप फोर बियरिंग कैसे निकालोगे, उसमें 180 को माइनस कर दोगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल, एक छोटा सा एग्जाम्पल अगर आपको बताऊं कि अगर fore bearing of a line is 120 degree तो इसका बैक बियरिंग क्या होगा। आपने देखा कि जो वैल्यू है वो 180 से कम है, तो बैक बियरिंग क्या हो जाएगा, 120 डिग्री प्लस 180 डिग्री। तो आपको सिर्फ ये चेक करना है कि हमारा एंगल 180 से कम है या ज्यादा है। लेकिन ये किस केस में होगा, ये उस केस में होगा जब हमें जो बियरिंग मेंशन की है वो होल सर्कल बियरिंग दी है। अगर हमें क्वाड्रेंटल बियरिंग दी है, अगर हमें क्वाड्रेंटल बियरिंग दी है उस केस में तो इससे भी ज्यादा सिंपल है। अब अगर हमें क्वाड्रेंटल बियरिंग गिवन है तो कैसे कन्वर्ट करेंगे आप, तो कैसे कन्वर्ट करेंगे आप, क्वाड्रेंटल बियरिंग गिवन है तो कन्वर्जन कैसे करनी है। जैसे आपको बोला है कि north 30 degree east is your fore bearing of line, तो बता सकते हो क्या कि बैक बियरिंग ऑफ लाइन कितना होगा। अगर नॉर्थ 30 डिग्री ईस्ट जो है, नॉर्थ 30 डिग्री ईस्ट हमारी फोर बियरिंग है तो बैक बियरिंग कितना होगा, बता सकते हो। तो इस केस में देखो क्या करना है मैम, कुछ नहीं है, ऐसे डायरेक्शन है ना हमारे पास, डायरेक्शन है नॉर्थ के ऑपोजिट वाली लिख दो साउथ, ठीक है, यहाँ पर डायरेक्शन मैम ईस्ट, ईस्ट के ऑपोजिट वाली लिख दो वेस्ट। तो इसका मतलब एंगल को सेम रहने दो, नॉर्थ के ऑपोजिट वाली साउथ आ जाएगी, ईस्ट के ऑपोजिट वाली वेस्ट आ जाएगी। तो नॉर्थ के ऑपोजिट वाली साउथ लिख दी, ईस्ट के ऑपोजिट वाली वेस्ट लिख दी, एंगल रहेगा सेम, ये क्या बन जाएगा इसकी बैक बियरिंग, ठीक है। सिमिलरली मैम अगर बैक बियरिंग दी होती हमारे पास साउथ 50 डिग्री वेस्ट, तो आप इसकी फोर बियरिंग कैसे निकालते, आपको क्या करना है, एंगल को सेम लिख देना है, एंगल आ जाएगा सेम, साउथ का ऑपोजिट डायरेक्शन क्या आ जाएगा, साउथ का ऑपोजिट डायरेक्शन आ जाएगा नॉर्थ, वेस्ट का ऑपोजिट डायरेक्शन क्या आ जाएगा, वेस्ट का ऑपोजिट डायरेक्शन आ जाएगा ईस्ट, और एंगल आ जाएगा हमारे पास सेम। तो ये नॉर्थ 50 डिग्री ईस्ट जो है वो हमारे पास बन जाएगा करेक्ट, नॉर्थ 50 डिग्री ईस्ट बन जाएगा करेक्ट। क्लियर हो गया सबको? तो यहाँ पर ये तो बहुत ही ज्यादा सिंपल है, अगर हमें फोर बियरिंग दिया है बैक बियरिंग निकालना है। लास्ट टॉपिक जो आपको बता रही हूँ, अब उसके बाद हम पोल्स में ही क्वेश्चन करेंगे और जितनी मैंने आपको थ्योरी बताई है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस ही हैं जो एग्जाम में अभी पूछे जाते हैं। आप अपने आप देखोगे, मैं SSC JE के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लेकर आई हूँ, है ना।
तो चलिए, इलेक्ट्रिकल की इवनिंग में होती है क्लासेस, आपको प्लेलिस्ट भी मिल जाएगी, आप लोग चेक कर सकते हो जाकर, शाम को आठ बजे होता है उनका क्लास, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर बात करते हैं last topic is included angle. और इंक्लूडेड एंगल के लिए आपको एक फॉर्मूला बता दूंगी, उस फॉर्मूला से आप हमेशा क्वेश्चन करेंगे तो कभी भी गलत नहीं होगा। आपको क्या बोला जाता है कि इंक्लूडेड एंगल निकालो दो लाइंस के बीच में। अब इंक्लूडेड एंगल के बारे में आपको बस जो पॉइंट्स याद रखने हैं वो क्या क्या है, ठीक है, फिर इसके क्वेश्चन देखेंगे। इंक्लूडेड एंगल कैलकुलेट करने के लिए आता है, हम आपको ध्यान रखना है it is always measured, it is always measured from previous line to next, next line, always measured from, एक, एक पहला पॉइंट इसके लिए जो इंपॉर्टेंट है कि वो previous line to next line measure करना है, और दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो डायरेक्शन रहेगी इसको मेजर करने की, डायरेक्शन मेजर करने की रहेगी वो हमेशा क्या रहेगी, क्लॉकवाइज। बस ये दो बातों का ध्यान रखना है जब इंक्लूडेड एंगल हम मेजर करेंगे। फॉर एग्जाम्पल मान लो ये एक survey लाइन मैंने बना दी ए से लेकर बी के लिए और दूसरी survey लाइन बना दी बी से सी के लिए। मैंने बोला calculate the included angle between line A B and B C. अभी बहुत सारे लोग होंगे जिन्होंने मुझसे अभी पेड बैच में नहीं पढ़ा है और सिर्फ अभी यूट्यूब पे पहली बार आए हैं, तो आप इस बात को, इस चीज़ को ध्यान से समझ लेना, क्योंकि मुझे पता है कि इंक्लूडेड एंगल वाले क्वेश्चंस में डाउट रहता है और ये मानकर चल रही हूँ जिन्होंने पहले पढ़ा होगा उनको तो डाउट नहीं होगा, है ना। चलो पता चल जाएगा जब क्वेश्चन सॉल्व करने करेंगे अभी हम। तो मैम क्या है, आपने बोला कि इंक्लूडेड एंगल प्रीवियस लाइन से नेक्स्ट लाइन, तो ए बी हमारी पिछली लाइन दिख रही है, नाम से ही पता चल रहा है, बी सी हमारी नेक्स्ट लाइन है, तो previous line to next line ma'am एक एंगल तो ये बन रहा है और previous line to next line एक एंगल ये बन रहा है। या तो इंक्लूडेड एंगल थीटा वन होगा या इंक्लूडेड एंगल थीटा टू होगा। अब मैंने बोला जो एंगल मेजर करेंगे वो हमेशा किस डायरेक्शन में करेंगे, क्लॉकवाइज। आप बताओ जब आप लाइन ए बी से बी सी की तरफ जा रहे हो तो थीटा वन क्लॉकवाइज होगा यहाँ पर या थीटा टू क्लॉकवाइज होगा? बोलो, थीटा वन क्लॉकवाइज होगा या थीटा टू क्लॉकवाइज होगा, बताओ। आपने बताना है कि थीटा वन क्लॉकवाइज होगा या थीटा टू। तो आप बोलेंगे क्लॉकवाइज एंगल कौन सा है, थीटा वन, तो थीटा वन होगा। इसका मतलब ये हमारा इंक्लूडेड एंगल हो गया, ठीक है, ये हमारा इंक्लूडेड एंगल हो गया। और मैम अगर आप डायरेक्शन ऑपोजिट में आ रहे होते, अगर आप डायरेक्शन ऑपोजिट में आ रहे होते कि यहाँ पर पहले ए आता फिर आप एंगल बी लेते और फिर आप एंगल सी लेते, तो अब मैम प्रीवियस लाइन ये बनती, नेक्स्ट लाइन ये बनती, प्रीवियस लाइन से नेक्स्ट लाइन में डायरेक्शन क्या जानी थी, क्लॉकवाइज, तो इंक्लूडेड एंगल ये बनता।
तो इस केस में इंक्लूडेड एंगल बन गया एक्सटर्नल और इस केस में इंक्लूडेड एंगल बन गया इंटरनल। लेकिन एग्जाम में इतना टाइम अगर नहीं है कि हम बार बार डायग्राम बनाएं तो हम कैसे निकालेंगे, बस फाइनल फॉर्मूला याद रखना है कि included angle is equals to fore bearing of next line, fore bearing of next line minus back bearing of previous line, fore bearing of next line minus back bearing of previous line. तो आपको फोर बियरिंग और बैक बियरिंग मैं मानकर चल रही हूँ निकालनी आती है, तो आप यहाँ से निकालोगे, जो भी वैल्यू आएगी वो आपका इंक्लूडेड एंगल का आंसर होगा। इफ वैल्यू इज नेगेटिव, अगर वैल्यू हमारे पास नेगेटिव निकल कर आ रही है एंगल की, तो आपको क्या करना है, सिंपल आप ऐड कर दोगे 360 डिग्री, सिंपल आप ऐड कर दोगे 360 डिग्री। कोई भी न्यूमेरिकल जो इंक्लूडेड एंगल का होगा, कोई भी न्यूमेरिकल जो इंक्लूडेड एंगल का होगा वो आपका आसानी से सॉल्व हो जाएगा अगर आप ये फॉर्मूला लगा दो। अगर वैल्यू माइनस में आ रही है तो उसमें क्या करना है, सिंपल आपको 360 डिग्री ऐड करना है। ठीक है, अभी इसके न्यूमेरिकल करेंगे तो और समझ में आ जाएगा। तो अब कई बार क्या करते हैं, वो एग्जाम में डिपेंड भी कर जाता है ऑप्शंस को देख के जो हमें आंसर करना है वो भी हम क्वेश्चन को देख के समझ जाएंगे। तो आपको एक चीज ध्यान रखनी है, ये फॉर्मूला। और अगर हमारा ट्रेवर्स मैम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है, मतलब ये लाइन ऐसे है ए बी सी डी ऐसे जा रही है, तो ma'am previous line to next line हमेशा हमारा एंगल क्या बनेगा, एक्सटर्नल। आप देख रहे हो इसमें मैं क्लॉकवाइज जा रही हूँ, A B line, B C line, C D line, D A line, previous line to next line clockwise. तो मैम जब भी ट्रेवर्स हमारा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रन करता है, जो भी इंक्लूडेड एंगल होते हैं वो हमारे क्या होते हैं, एक्सटर्नल इंक्लूडेड एंगल। एक और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपका, अगर traverse ma'am anti clockwise run करता है, एंटी क्लॉकवाइज का मतलब हो गया A B C D, direction क्या हो गई, ऑपोजिट। तो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इंक्लूडेड एंगल क्या होते हैं, ये ऑब्जेक्टिव में सिंपल पूछा जाता है कि इंटरनल होंगे या एक्सटर्नल होंगे। जब आप मेंस का एग्जाम लिखोगे, SSC JE मेंस का एग्जाम लिखोगे, तो वहां पर आपको ये एंगल निकालने के लिए भी बोले जाते हैं, तो उनको हम बाद में ही देखेंगे। अभी के लिए आपको अपने objective exam point of view से एक्सटर्नल कब होगा, इंटरनल कब होगा, और अगर एंगल निकालने को बोल दिया तो सिंपल ये फॉर्मूला लगाएंगे। अगर वैल्यू माइनस में आ रही है तो सीधा उसमें क्या करना है, 360 डिग्री को ऐड कर देना है। ठीक है, आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करना स्टार्ट करते हैं। जिन क्वेश्चन में आप लोगों को डाउट आएगा तो वो तो हम साथ साथ एक्सप्लेन कर ही लेंगे। अभी तक किसी को कुछ पूछना है, जितना हम लोगों ने रिवाइज किया उसमें, जितना रिवाइज किया अभी तक उसमें कुछ पूछना है तो बताइए।
फिर हम क्वेश्चंस पर चलते हैं डायरेक्ट, अगर कोई डाउट नहीं है तो। अब आधी से ज़्यादा चीज़ें आपकी जब आप सवाल सॉल्व करोगे तो क्लियर हो जाएंगी। तो मैं कुछ क्वेश्चंस जो लेकर आई हूँ हमारे SSC JE के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं फिर। इंक्लूडेड एंगल आपने समझ लिया, थोड़ा बहुत थ्योरेटिकल पार्ट मैंने यहाँ लिख रखा है, इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा और I hope आपको पीडीएफ मिल जा रहे होंगे। मैंने आपको बताया है कि पीडीएफ कहाँ से मिलेगा। चलो शुरू करते हैं। कुछ क्वेश्चंस में टाइम ज़्यादा भी लग सकता है तो वो हम देख लेंगे। क्वेश्चन स्टार्ट कर रही हूँ, आंसर करना है आप लोगों ने। The magnetic bearing of a line A B is 132 degree 45 minute. If the magnetic declination is 10 degree 20 minutes west, then what is the true bearing of line? कोशिश कीजिए जो एंगल दिया हुआ है उसका डायग्राम बना सको और फिर आप देखो कि वैल्यू को ऐड करना है या वैल्यू को माइनस करना है। आप सभी लोग आंसर कमेंट सेक्शन में करोगे और ठीक है, एक बार देखती हूँ जो ट्रेवर्स बोल रही हो आप एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, इसका आंसर क्या होगा? सभी लोग आप कमेंट सेक्शन में आंसर करोगे और जो जल्दी आंसर कर रहा है और सही आंसर कर रहा है वो लीडर बोर्ड पे यहाँ पे टॉप पे शो होगा, तो एंड में हम रिजल्ट देखेंगे, ठीक है। Yes, correct answer is option A. Yes, correct answer is option A. Maximum लोगों ने सही आंसर दिया है। तो आपको इसमें क्या करना था, इन क्वेश्चन में देखो मैग्नेटिक बियरिंग लाइन की दी है और डिक्लाइनेशन भी दिया है, वेस्ट की तरफ है ना, तो मैं पहला काम क्या करूंगी, डिक्लाइनेशन जिस डायरेक्शन में है मैग्नेटिक नॉर्थ को उस डायरेक्शन में दिखा दिया, ठीक है। ट्रू नॉर्थ और मैग्नेटिक नॉर्थ के बीच का एंगल बना दिया 10 डिग्री 20 मिनट। तो पहली चीज क्या दिखा दी, मैग्नेटिक नॉर्थ की डायरेक्शन। उसके बाद जो एंगल मेजर हो रहा है 132 डिग्री 45 मिनट्स, कहाँ से मैम, मैग्नेटिक बियरिंग है, तो ये टोटल एंगल इज 132 डिग्री 45 मिनट्स। तो आपको इस एंगल में से इसको माइनस करना था, यही देखना होता है कि प्लस करना है या माइनस। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का, ऑप्शन ए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे। इन द प्रिज्मेटिक कंपास, अभी ये चीज बताई नहीं पर चलिए जिनको आती है बताना, बाकी लोगों को मैं समझा दूंगी। In prismatic compass the graduation start from zero marked and marked at which end of the needle, और डायरेक्शन जो रहती है उसमें ग्रेजुएशन की वो क्या रहती है, जो डायरेक्शन रहती है मेजरमेंट की वो क्या रहती है। जो भी आंसर आपको सही लगता है आप यहाँ पर बताइए, बाकी मैं इसको एक्सप्लेन कर देती हूँ। अगर आप यहाँ पर कंपास बनाते हैं तो आप ध्यान रखिएगा सर्वेयर कंपास में हमेशा साउथ पर, साउथ पर जीरो डिग्री मार्क होता है, ये ध्यान रखना है, जो गलती मत करना। साउथ पर जीरो डिग्री मार्क होता है, उसके बाद जो ग्रेजुएशन है इस डायरेक्शन में इंक्रीज होंगी, साउथ, फिर यहाँ पर जीरो, यहाँ नाइन्टी, यहाँ पर वन एटी और ये टू सेवेंटी और उसके बाद तो थ्री सिक्सटी। तो ये जो डायरेक्शन है ये क्या है, ये जो डायरेक्शन है मेजरमेंट की क्या चल रही है, क्लॉकवाइज।
जो डायरेक्शन है, ऑप्शन ए नहीं होगा, नॉर्थ पे नहीं होता है रजनीश, याद रखना है, साउथ पर जीरो डिग्री मार्क होता है in case of prismatic compass. तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा इसका? Option C. यहीं पर अगर आपसे सर्वेयर कंपास की ग्रेजुएशन पूछी होती तो क्या ध्यान रखना है मैम, उसमें ईस्ट इस तरफ आएगा, वेस्ट इस तरफ आएगा। ईस्ट और वेस्ट में 90 डिग्री मार्क होता है और नॉर्थ और साउथ पर जीरो डिग्री मार्क होता है। अगर ऐसा क्वेश्चन पूछा जाए तो सॉल्व कर लोगे। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर ऑप्शन सी होगा। कुछ लोगों ने गलत बताया, I hope C next time से गलत नहीं करोगे, है ना। चलिए, तो अभी हमारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करने का मेन मोटिव यही है कि अगर एग्जाम में ऐसा सवाल आ रहा है तो हम उसको गलत ना करें। अगला question, in surveyor compass the bearing observed are in. Surveyor compass में जो आप बियरिंग मेजर करते हो वो किस फॉर्म में करते हो? Whole circle bearing, reduce bearing, both options A and B are correct या फिर नन ऑफ अबव। ये तो सबको आना चाहिए, अभी आपको बताया भी था, अभी अभी डिस्कस किया था कि हमारी सर्वेयर कंपास कौन सी बियरिंग मेजर करती है। वेरी गुड, सभी का आंसर, मैक्सिमम लोगों का आंसर सही है। तो correct answer is option B, reduce bearing को ही क्वाड्रेंटल बियरिंग बोलते हैं और वो हमारी सर्वेयर कंपास मेजर करती है। आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन में क्या बोला है, आपको चेक करना है which of the stations are affected by, are not affected by local attraction. आपको देखना है following stations are given, which stations are not affected by local attraction, which stations are not affected by local attraction. तो आपको जो भी लाइंस की बियरिंग दे रखी है आपको fore bearing minus back bearing करना है, चेक करना है कि किसमें ये 180 डिग्री के बराबर आ रहा है, जिसमें 180 डिग्री के बराबर आएगा that station is not affected from local attraction. Correct answer देखेंगे क्या होगा। ठीक है, मैंने नोट लिखा है ऊपर, ध्यान से देखिएगा फिर आंसर कीजिएगा। तो इन सवालों में आपको सारे ऑप्शन चेक करने नहीं पड़ते हैं, आपको क्या देखना है, ये वाली लास्ट वाली। सबसे पहले तो आप आसानी से देखो कि जीरो कहाँ बन रहा है, किस केस में हमारे पास ये वैल्यू 180 डिग्री बन सकती है। 180 डिग्री सीधी बन रही है, यहाँ पर मैम पंद्रह फोर्टी एट डिग्री फिफ्टीन मिनट्स है और यहाँ जीरो डिग्री है, यहाँ नहीं बन रहा, या इन दोनों को माइनस करूँ जीरो नहीं बन रहा। तो सबसे पहले नजर वहां जानी चाहिए जहाँ 180 बन सकता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए एंड डी या फिर A and B. Option A होगा क्या करेक्ट इसका? ये आ, अच्छा, इसका 180 डिग्री आपके पास 104 डिग्री 30 मिनट्स माइनस 284 डिग्री 30 मिनट्स करोगे, कितनी वैल्यू आ रही है, कितनी वैल्यू आ रही है ये बताना, बताइए। तो अगर मैं बोलूं 284 डिग्री 30 मिनट्स माइनस कर देंगे मैम 104 डिग्री 30 मिनट, तो भी मैम हमारे पास 180 डिग्री आ रहा है।
ऑप्शन ए में, ए बी में हमारे पास ये वाला वैल्यू माइनस करके 180 बन रही है। क्या इन दोनों को माइनस करके जो लोग डी की बात कर रहे हैं, क्या इन दोनों को माइनस करके 180 बन रहा है? बताओ। ये जो लोग बता रहे हैं मुझे डी स्टेशन होगा, 180 डिग्री 15 मिनट में इसको माइनस करके बनेगा, कैसी बात कर रहे हो आप लोग? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी, और कोई मैच ही नहीं कर रहा है, तो यहाँ पर आंसर बन जाएगा ऑप्शन डी। कौन सा स्टेशन है ये? आपने ए और डी कैसे दे दिया? इन दोनों को माइनस करो ना, सीधा सीधा 180 आ रहा है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, माइनस करिए और देखिए 180 कहाँ बन रहा है। मैंने बोला था which of the station are not affected from local attraction. ठीक है, चलिए इसका आंसर करेंगे। If the fore bearing of a line, very easy question, जल्दी से बता देंगे। फोर बियरिंग uh, दे रखी है और बैक बियरिंग निकालना है। फोर बियरिंग दे रखी है और बैक बियरिंग निकालना है। करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर, वेरी गुड, सभी का ही आंसर मैक्सिमम लोग सही बता रहे हैं। नॉर्थ को रिप्लेस कर दो साउथ से, ईस्ट को रिप्लेस कर दो वेस्ट से, और जो एंगल है उसको सेम रहने दो, तो south 30 degree west correct answer बन जाएगा हमारे पास ऑप्शन सी। और मैक्सिमम लोगों का सही होना चाहिए। लीडर बोर्ड <clears throat> लास्ट में ही देखेंगे, एक बार में ही चेक करेंगे, ठीक है। अच्छा, इस टाइप का क्वेश्चन मैं अभी आपको समझा दूंगी। आ, नहीं लोड हुआ, पिछला मैंने सही करा था, कोई बात नहीं अगर नहीं लोड हुआ, कई बार यहाँ पर पोल में हो जाता है ऐसा। <clears throat> चलिए, इस टाइप का क्वेश्चन में अगर किसी को डाउट होगा तो मैं एक्सप्लेन करती हूँ, लेकिन जिन्हें आता है वो आंसर कीजिएगा, जिन्हें आता है वो आंसर करेंगे। और कि क्या आंसर होगा, ऑप्शन बी बता रहे हैं, ऑप्शन बी बता रहे हैं, ठीक है। देखिए क्या बोला है, इस तरीके के सवाल कैसे करने। Magnetic bearing of sun at a place at noon in the southern hemisphere is 167 degree. The magnetic declination at place, declination निकालना है। मैग्नेटिक बियरिंग आपको 167 डिग्री दिया हुआ है, ट्रू बियरिंग भी नहीं दिया है। आपको ध्यान रखना है जब भी एट नून, नून में आपकी सन की जो पोजीशन होती है उसके अकॉर्डिंग आपका जो ट्रू बियरिंग होता है वो 180 डिग्री होता है। मतलब नून में सन की पोजीशन यहाँ होती है, अगर नून में सन की पोजीशन यहाँ होती है तो मतलब मैम survey लाइन ये हो गई आपकी। अगर ये survey लाइन है तो ट्रू नॉर्थ से survey लाइन तक का एंगल कितना है, 180 डिग्री। ये जनरली क्वेश्चन में दिया नहीं होता, नहीं दिया होता तो 180 डिग्री आपको अपने आप पता है, आपने अपने आप लेकर सॉल्व करनी है वैल्यू। तो इसका मतलब मैम सन की पोजीशन फिक्स है यहाँ पर, नून में 180 डिग्री होगी। अब मैग्नेटिक बियरिंग 167 डिग्री है, हमें देखना है, हमें इसमें इस क्वेश्चन में देखना है मैग्नेटिक नॉर्थ को टुवर्ड ईस्ट रखूं या टुवर्ड वेस्ट रखूं कि जो एंगल मिले वो 180 से कम मिले। तो हमारे पास दो ऑप्शन है, मैग्नेटिक नॉर्थ को इस तरफ भी ले जा सकती हूँ और मैग्नेटिक नॉर्थ को इस तरफ भी ले जा सकती हूँ। मुझे क्या रिक्वायरमेंट है कि मैग्नेटिक नॉर्थ से यहाँ तक का एंगल 180 से कम आए। आप बताओ 180 से कम लाने के लिए टुवर्ड ईस्ट रखेंगे या टुवर्ड वेस्ट रखेंगे?
मैग्नेटिक नॉर्थ को टुवर्ड ईस्ट रखेंगे या टुवर्ड वेस्ट रखेंगे? तो मैम 180 से कम तो तभी लग रहा है अगर ईस्ट की तरफ होगा। तो यहाँ पर हम क्या बोल सकते हैं कि इसका मतलब डिक्लाइनेशन जो होगी वो ईस्टर्न होगी। और जब भी डिक्लाइनेशन निकालनी होती है तो सिंपल क्या करना है, किसी भी क्वेश्चन में आप, आपके पास ये वैल्यू है 180 डिग्री में से इसको माइनस कर देना है। तो 180 डिग्री में से माइनस करने वाली कहानी तो आई होप आपको क्लियर होगी। डायरेक्शन क्या रहेगी वो यहाँ से क्लियर होगा कि आपको जो वैल्यू दी है, अगर आपको magnetic bearing less than true bearing है, 180 से वैल्यू जब भी कम है तो वो डिक्लाइनेशन हमेशा ईस्टर्न होगा। अगर मैग्नेटिक बियरिंग हमारी ग्रेटर देन ट्रू बियरिंग है, मतलब 180 डिग्री से ज्यादा एंगल जब भी दिया हो, वो वेस्टर्न डिक्लाइनेशन होगा। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए। डिक्लाइनेशन माइनस करके निकल जाएगी। और अगर आपको ये देखना है ईस्ट है या वेस्ट, आप यहाँ से भी देख सकते हो कि एंगल कम है या ज्यादा दिया हुआ है। तो इसका आंसर आपने ऑप्शन ए कितने लोगों ने बताया, कुछ लोगों का गलत भी हुआ। तो ईस्ट और वेस्ट वाली चीज मुझे लगता है अभी आपको क्लियर हो गई होगी। ठीक है, आगे चलते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा, इस क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा कि क्या आंसर होगा। देखिए <clears throat> ये तो सिंपल सा सवाल है, कुछ भी नहीं है। अगर end points of line are free from local attraction, तो अभी हमने देखा फोर बियरिंग और बैक बियरिंग का जो डिफरेंस आना चाहिए, अगर फ्री फ्रॉम लोकल अट्रैक्शन होगा तो करेक्ट आंसर क्या होना चाहिए, जल्दी से आंसर कर दीजिए। Correct answer is option A. ठीक है, आप जो बातें कर रहे हो, बातें करने में टाइम वेस्ट करोगे फिर आ, हमेशा बातें करते रह जाओगे, फिर एक टाइम ऐसा आएगा ये जो बातें करने में आपका टाइम जा रहा है ना, आपको इसमें भी मजा नहीं आएगा। फिर आप सोचेंगे एक साल हो गए, दो साल हो गए, तीन साल हो गए, बातें ही करी जा रहे हैं, अब और क्या करें हम, है ना। कितने सालों तक आप लाइव क्लासेस में आके ऐसे तंग करेंगे सबको। तो 180 degree is correct answer. Next question देखिए। बाकी अगर आपको बातें करने के, तंग करने के पैसे मिल रहे हैं तो अलग बात है, है ना। अगर ऐसे फ्री होके कर रहे हो ना तो एक टाइम आएगा सोचेंगे अब क्या करें, अब तो इससे भी बोर हो गए, है ना। The fore bearing of line C D आपको दे रखा है, इसका बैक बियरिंग निकालना है। तो जब भी आपको फोर बियरिंग दिया हो और आपको बैक बियरिंग निकालना हो, आपको क्या चेक करना होता है कि गिवन वैल्यू जो है वो हमारी 180 से कम है या 180 से ज़्यादा है। तो अगर हमारे पास fore bearing is greater than 180 degree तो बैक बियरिंग कैसे निकालोगे, 324 डिग्री 45 मिनट्स माइनस करना है इसमें 180 डिग्री। करेक्ट आंसर क्या होगा, माइनस 180 डिग्री कीजिए। क्या कर रहे हो आप लोग, देखो गलत किया ना अब ये क्या ऑप्शन डी कैसे आ गया। मैंने बोला था आपको कि 180 से कम या 180 से ज्यादा चेक करना है, तो 180 में माइनस किया, आंसर कितना आ रहा है, ऑप्शन ए करेक्ट आएगा। Correct answer is option A. 360 कहाँ से सेलेक्ट कर रहे हो, फोर बियरिंग और बैक बियरिंग जो है वो हमारा 180 से कम है या ज्यादा है, उस पर डिपेंड करेगा आंसर। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा।
अब इस सवाल में क्या बोला है, आपको एंगल निकालना है between the lines A B and A C if their respective bearings are given. उनकी बियरिंग दे रखी है। अब यहाँ नहीं लिखा इंक्लूडेड एंगल निकालना है, अगर लिखा होता इंक्लूडेड एंगल निकालना है तो मैं फॉर्मूला यूज कर लेती। अब बोला है इन दोनों लाइंस के बीच एंगल निकालना है, जो एंगल दिया है उसको डायग्राम में अगर आप ड्रॉ कर सकते हो तो आसानी से आपके पास इसका आंसर मिल जाएगा। Calculate the angle between these two lines. अगर दोनों लाइंस के एंगल आपको दिए हुए हैं तो मैं क्या करती हूँ मैम, ए बी लाइन का एंगल मुझे दिया हुआ है 52 डिग्री। ए से फर्स्ट क्वाड्रेंट नॉर्थ, ये ईस्ट, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आपने ये एंगल मेजर किया 52 डिग्री 30 मिनट्स, ठीक है, ये आ गया ए बी लाइन। अच्छा, दूसरी लाइन क्या है ma'am, A C line. A C line की बियरिंग 328 है तो कौन से क्वाड्रेंट में जाएगी, 328 है तो फोर्थ क्वाड्रेंट में जाएगी। आपको पता है नॉर्थ को रेफरेंस मानकर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, तो ये वैल्यू कितनी हो गई, 328 डिग्री 45 मिनट्स हो गई और ये लाइन का नाम है ए सी। इन दोनों के बीच जो एंगल बनेगा वो कौन सा एंगल बनेगा, ये वाला एंगल आप यहाँ से निकाल सकते हो। तो आप क्या करोगे मैम, अगर इनको निकालना है तो हम सीधा लिख सकते हैं 52 डिग्री 30 मिनट्स में x की वैल्यू को ऐड कर देते हैं। x मतलब ये वैल्यू निकालनी है और ये x कैसे निकाल सकते हैं मैम, हमें पता है ये पूरा एंगल तो 360 है, तो अगर आप 360 डिग्री में से माइनस कर देते हो 328 डिग्री 45 मिनट्स, आपको x की वैल्यू मिल जाएगी। x में 52 डिग्री 30 मिनट्स ऐड कर दीजिए, आपके पास करेक्ट आंसर आ जाएगा। अब बताओ आंसर कितना आ रहा है, अब बताओ आंसर कितना आ रहा है। हाँ मनीष कुमार, क्या होता है नॉर्दर्न में जीरो होगा और साउदर्न में हमारे पास 180 डिग्री होगा। और अगर आपको टाइम ही सिर्फ मेंशन है मनीष कि वो एट द नून, ना हेमिस्फेयर वगैरह कुछ नहीं मेंशन है, सिर्फ टाइम लिखा हुआ है कि नून में पोजीशन, तो वो आपको पता है 180 ही लेनी है ट्रू बियरिंग, ठीक है। करेक्ट आंसर आ जाएगा 83 degree 45 minutes, answer is option D. तो इस सवाल का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। बहुत कम लोगों ने सही दिया, पर आई होप क्लियर हो गया होगा। इस सवाल पर चलते हैं। होल सर्कल बियरिंग दे रखी है, रिड्यूस बियरिंग निकालो। होल सर्कल बियरिंग दे रखी है, रिड्यूस बियरिंग निकालो। फॉर्मूला से भी आ जाएगा हर्षित पंत, अगर आप फॉर्मूला से फोर बियरिंग पर, इसमें क्या है ना कि एक कॉमन पॉइंट है, जैसे फॉर्मूला मैं तब लगा सकती हूँ ना fore bearing of next line और प्रीवियस लाइन पता हो। अब अब देखो हर्षित आप आंसर करना, जैसे ये ए बी सी लिखा है तो मुझे पता है कि ए से बी जाएंगे फिर बी से सी जाएंगे। अब उस केस में क्या लिखा है, ए से बी लिखा हुआ है और ए से सी लिखा है। क्या इसमें तो हमें डायरेक्शन भी नहीं पता कि नेक्स्ट लाइन प्रीवियस लाइन कौन सी है। फिर हम अगर फॉर्मूला लगाएंगे, उसमें अगर वैल्यू नेगेटिव आएगी 360 ऐड करेंगे, कोई ऑप्शन मैच करेगा तो आंसर हो सकता है। मतलब प्रीवियस और नेक्स्ट लाइन डिफाइन नहीं है ना हमें, अगर प्रीवियस नेक्स्ट लाइन नहीं डिफाइन है तो थोड़ा मुश्किल भी हो सकता है, पर आंसर आ जाएगा।
ठीक है, करेक्ट आंसर क्या बताया आपने इस क्वेश्चन का? ऑप्शन सी। तो 287, देखो आप इसको ना बिना न्यूमेरिक मतलब बिना एंगल को सॉल्व किए निकाल सकते हो, क्योंकि आपको पता है 270 डिग्री से ज्यादा है तो फोर्थ क्वाड्रेंट में लाइन होगी, फोर्थ क्वाड्रेंट में लाइन होगी तो नॉर्थ थीटा वेस्ट आना चाहिए। तो नॉर्थ थीटा वेस्ट आपके पास कौन सा ऑप्शन है? सिर्फ ऑप्शन सी दे, दिया हुआ है, तो आप बिना एंगल को देखे भी आंसर कर सकते हो अपना यहाँ पर ऑप्शन सी। ठीक है, बिना एंगल को देखे भी ऑप्शन सी कर सकते हो मार्क। आगे चलिए नेक्स्ट सवाल देखिए। The angle between true meridian and the magnetic meridian at the time of observation is, ये तो सबका सही होना चाहिए, कोई एक क्वेश्चन तो हो जिसमें मुझे लगे कि आप सब सही कर रहे हो। The angle between, angle between true meridian and magnetic meridian, true meridian और मैग्नेटिक मेरिडियन के बीच का जो एंगल होता है उसे क्या बोलते हैं? Very good, correct answer is magnetic declination. तो इसको हम स्टॉप कर देते हैं और ये भी कुछ लोगों ने अभी गलत किया है, तो ये डिक्लाइनेशन होता है, है ना। आगे चलिए इस सवाल को देखिए। Fore bearing of a line A B and B C are given. अब आपको इसमें इंक्लूडेड एंगल निकालना है, कोई डायग्राम बनाने की जरूरत नहीं है, सीधा सीधा जो आपको फॉर्मूला बताया है आप वो फॉर्मूला अप्लाई कीजिएगा और इंक्लूडेड एंगल निकालिएगा। तो included angle is equals to fore bearing of next line, fore bearing of next line minus back bearing of previous line, fore bearing of next line minus back bearing of previous line. A B line है और बी सी लाइन है, तो fore bearing of next line मतलब बी सी लाइन की फोर बियरिंग 120 दी है। जब भी लिखा ना हो ना कि सीधा लिखा हो बियरिंग ऑफ लाइन, तो बियरिंग का मतलब फोर बियरिंग ही होगा। तो मैम इंक्लूडेड एंगल किसके बराबर होगा? नेक्स्ट लाइन बी सी थी तो मैं लिख सकती हूँ fore bearing of B C minus back bearing of line A B. ध्यान से देखना आप इस क्वेश्चन को। फोर बियरिंग ऑफ बी सी कितनी है हमारे पास? 120 डिग्री ना। Fore bearing of B C is 120 degree minus back bearing of A B किसके बराबर है? मैम ए बी की फोर बियरिंग 40 डिग्री दे रखी है, 40 डिग्री दे रखी है, given value is less than 180 degree, तो इसमें क्या करना पड़ेगा? क्या इसमें 180 डिग्री ऐड करना पड़ेगा? बताओ क्या इसमें 180 डिग्री ऐड करना पड़ेगा? अगर इसमें 180 डिग्री ऐड करना पड़ेगा तो ये वैल्यू हमारे पास कितनी बन रही है यहाँ पर? इसको सॉल्व करके हमारे पास कितनी वैल्यू निकल कर आ रही है बताइए? आंसर सी आ रहा है, 80 डिग्री आ रहा है क्या? तो फोर बियरिंग ए बी लाइन की 40 डिग्री दी हुई थी, बी सी लाइन की हमारे पास 120 डिग्री दी हुई थी, तो मैम ये 120 डिग्री हो गया, और ये 220 डिग्री हो गया। क्या ये आंसर मेरे पास माइनस हंड्रेड डिग्री आ रहा है? माइनस हंड्रेड डिग्री आ रहा है। और मैम जब वैल्यू नेगेटिव में हंड्रेड आती है तो मैंने आपको क्या बताया, क्या करना है, इसमें प्लस कर देने हैं 360 डिग्री। अगर आप इसमें 360 डिग्री ऐड कर दोगे तो आंसर कितना आएगा, 260 डिग्री। अब अगर मैं इस क्वेश्चन को देखती तो इसमें 260 कोई दिया ही नहीं हुआ है। अगर 260 डिग्री ऑप्शन दिया होता तो वो मेरा करेक्ट आंसर होता, लेकिन वो दिया नहीं हुआ है। तो अब अगर ये गिवन नहीं है, इस केस में आप आंसर क्या करोगे, इस केस में आप आंसर क्या करोगे, 100 डिग्री, जो नेगेटिव में आ रही है आपके पास वैल्यू। तो ये मैं आपको बताना चाह रही थी कि कई बार क्या होता है, ऑप्शन जो है हमारे ऑप्शन के अकॉर्डिंग चेक करना पड़ता है कि मेरे पास क्या आंसर होगा। अगर जैसे ये नेगेटिव में आया तो उस अकॉर्डिंग आंसर इज आपके पास माइनस हंड्रेड आपको मार्क करके आना है, माइनस वन एटी नहीं, प्लस आपको 360 डिग्री करना है इस केस में, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, इसका आंसर बताइएगा। Magnetic bearing of sun, when magnetic bearing of sun at noon is 185 degree 20 minutes, तो डिक्लाइनेशन निकालनी है। अभी अभी आपको बताया, जो लोग ध्यान से सुन रहे हैं, कि सन एट नून का मतलब क्या होता है कि ट्रू बियरिंग हमारे पास 180 डिग्री है और मैग्नेटिक बियरिंग हमें 185 डिग्री 20 मिनट्स दी हुई है। मुझे डिक्लाइनेशन निकालने के लिए इनको माइनस करना होता है और सिर्फ देखना होता है कि डायरेक्शन क्या रखूं, तो डायरेक्शन क्या होनी चाहिए। करेक्ट आंसर बता रहे हैं सब लोग वेस्ट, जो कि बिल्कुल सही होगा, क्योंकि मैम अभी हमने देखा था ये 180 डिग्री तो फिक्स है, अगर वैल्यू 180 डिग्री से ज्यादा हुई तो टुवर्ड वेस्ट हमें मैग्नेटिक नॉर्थ रखना पड़ेगा, तभी एंगल 180 से ज्यादा बनेगा। इन दोनों को माइनस कर दीजिए तो आंसर आ जाएगा 5 degree 20 minutes west. Correct answer is option C. आगे चलिए next question, the magnetic declination is the difference between, magnetic declination is the difference between, question भी रॉन्ग हो जा रहे हैं। चलिए अभी मैं क्वेश्चन गल, गलती मत कीजिएगा, जब पोल स्टार्ट होता है तो भी आप जैसे इस क्वेश्चन का पोल स्टार्ट हुआ तो आंसर कीजिएगा और जल्दबाजी में गलत मत कीजिएगा। तो ये तो आसान है, हम अभी बहुत बार इसका सवाल भी कर चुके हैं सॉल्व। तो मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन हमारा किसके बीच का डिफरेंस होता है, ट्रू मेरिडियन और मैग्नेटिक मेरिडियन के बीच का डिफरेंस होता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। ठीक है, अब आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा, ध्यान से देखिए, इस क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा। हाँ मैं देख रही हूँ आप आज थोड़ा जल्दबाजी में क्वेश्चन गलत कर रहे हो, इसलिए बहुत कम क्वेश्चन है जो ज्यादा लोगों के सही हो रहे हैं। If the fore bearing of line is this, तो बैक बियरिंग निकालनी है। ये तो बिल्कुल आसान सा सवाल है, आपको वैल्यू फोर बियरिंग दी है, बैक बियरिंग निकालनी है, सिंपल सी कैलकुलेशन है। देखिए क्या आंसर होगा।
तो आपको पता है कि मैम फोर बियरिंग गिवन अगर है हमारे पास, अगर जो फोर बियरिंग गिवन है वो हमारे पास लेस देन 180 डिग्री होती है तो बैक बेयरिंग निकालने के लिए मुझे उसमें सिर्फ क्या करना होता है, 180 डिग्री को ऐड कर देना होता है। तो ये आ जाएगा 12 degree 24 minutes plus 180 degree, answer क्या आ जाएगा ऑप्शन डी 192 डिग्री 24 मिनट्स। तो जिसने भी ऑप्शन डी बताया है बिल्कुल करेक्ट है। ऑप्शन सी कैसे बता रहे हो आप? आप गलती पता है क्या कर रहे हो, आप 180 माइनस कर रहे हो। आप ध्यान रखो, अगर मुझे जो गिवन वैल्यू दे रखी है सिर्फ ये चेक करो 180 से कम है, अगर कम है तो 180 ही ऐड करना है, 180 से ज्यादा है तो 180 को ही माइनस करना है। बस ये दो ही खास बात है जो आपको इन सवालों में याद रखनी है, ठीक है। आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखो। अब देखो इस सवाल को थोड़ा सा इसमें कोशिश करना है डायग्राम बना सको, इस सवाल को देखना, कोशिश करना डायग्राम बना सको। If the fore bearing of AB is north 40 degree west, bearing of BC is south 70 degree east, then the value of angle ABC is, then the value of angle ABC is. पहले इसको पढ़ो, फिर इसको थोड़ा सा ड्रॉ करने की कोशिश करो, फिर हम इसका पोल में आंसर करेंगे, ठीक है। अब देखो मैं आपको पहले ही आपको एक चीज़ बोलती हूँ कि अभी मैं जैसे SSC JE के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करा रही हूँ, तो हो सकता है कि आपके पास आ, से फिर से शुरू करना पड़ेगा, तो हो सकता है आपके पास कुछ ना कुछ अपने आ, वो हो, क्या कहते हैं, मटेरियल हो जहाँ से आप देख के आंसर कर सकते हो, लेकिन वो अपने साथ बेईमानी हो जाएगी, वो मत करना, है ना। अपने साथ बेईमानी नहीं करना, फिर पेपर में कैसे वो करोगे कि यहाँ पर हम अच्छा रिस्पॉन्स दे देने के लिए वो कर देते हैं। कई बार करते हो ना आप कि हम अच्छा रिस्पॉन्स दे देते हैं और क्वेश्चन के आंसर देख देख कर आंसर कर रहे हो, तो वैसा नहीं चलेगा। तो देखो क्या करना है, if the bearing of line A B is north 40 degree west, तो मैंने क्या किया, पहले तो ए स्टेशन बनाया, नॉर्थ को रेफरेंस माना और 40 डिग्री नॉर्थ 40 डिग्री वेस्ट। हाँ पोल ना, रुको इसको ना फिर से स्टार्ट करना पड़ेगा, मेरे को फिर से स्टार्ट करने का पता नहीं है कि कैसे होगा। आपने आंसर दे दिए ना, चलो देख लेते हैं कितने लोगों ने आंसर सही दिया था। ठीक है, अब इस क्वेश्चन में correct answer is option A. देखो जरा अब इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना, A B line north 40 degree west है, नॉर्थ को रेफरेंस माना, 40 डिग्री बनाया और डायरेक्शन आ गई वेस्ट, तो मैं फोर्थ क्वाड्रेंट आ गया।
अब ये आगे वाला मुझे नहीं पता कहाँ जाएगा। बियरिंग ऑफ लाइन बीसी, ये ए लाइन थी, ये बी लाइन थी, जो बी से सी लाइन जा रही है वो साउथ 70 डिग्री ईस्ट है। कौन सा क्वाड्रेंट है मैम? साउथ 70 डिग्री आपने ये बना लिया और डायरेक्शन क्या रही हमारी? ईस्ट रही, तो साउथ 70 डिग्री ईस्ट बना लिया आपने ये डायरेक्शन। उसके बाद क्या बोल रहे हैं? उसके बाद बोल रहे हैं आपको value of angle A B C निकालनी है। अच्छा रुकिए, तो साउथ 70 डिग्री ईस्ट का मतलब है मैम साउथ को रेफरेंस मानेंगे और एक लाइन आएगी जिसका एंगल आप साउथ से 70 डिग्री दिखा दोगे, तो ये बी और ये कहीं पर आगे सी स्टेशन आ गया। मुझे जो एंगल मेजर करना है, मुझे जो एंगल मेजर करना है इन दोनों लाइंस के बीच में करना है। अगर ये वैल्यू हमारी 40 डिग्री है तो मैम ये वाली एंगल जो होगा ये भी कितना होगा? 40 डिग्री होगा। बोलिए, अगर मैम ये वाला एंगल 40 डिग्री है तो ये भी 40 होगा। तो अगर मुझे वैल्यू निकालनी है इन दोनों के बीच वाला एंगल तो वो किसके बराबर होगा? 70 डिग्री माइनस कर दिया आपने 40 डिग्री, 70 डिग्री माइनस 40 डिग्री, तो करेक्ट आंसर किसके बराबर आ जाएगा? 30 डिग्री। तो कुछ क्वेश्चंस हैं जिसके लिए आपको एंगल को देख के डायग्राम बनाना पड़ेगा, तभी आप सवाल सॉल्व कर पाओगे। तो मैंने यहाँ पर बियरिंग पता थी, ड्रॉ कर ली किस डायरेक्शन में है। फिर मैंने यहाँ पर बियरिंग पता थी, इसलिए मैंने बोला कि जो ये इस तरह के सवाल हैं पहले इसमें डायग्राम बनाओ आराम से, तभी मैंने पोल को एंड कर दिया था कि आप इस पोल की वजह से गलत मत करना। तो आंसर इज ऑप्शन है। जिस क्वेश्चन में एंगल बोला है ना सिर्फ, तो डायग्राम बनाएंगे फिर एंगल निकालेंगे। अगर इंक्लूडेड एंगल जहां भी लिख दिया, जहां भी इंक्लूडेड एंगल लिख दिया, आपको क्या करना है? सिंपल फॉर्मूला लगाना है, fore bearing of next line, back bearing of previous line, और क्वेश्चन को सॉल्व कर देना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करेंगे। फॉर्मूला से इस सवाल को नहीं करेंगे ना, फॉर्मूला से इस सवाल को इसलिए नहीं करेंगे, हो तो जाएगा अभी करके देख लेंगे, पर आपको ना जब इंक्लूडेड एंगल पूछा ही नहीं है, अब इंक्लूडेड एंगल नहीं पूछा है तो इसका मतलब वो एक्सटर्नल भी हो सकता है, इंटरनल भी हो सकता है। पर इस अब आपको बोला है कि सिंपल ए बी सी एक लाइन जा रही है, इन दोनों के बीच का एंगल निकालना है तो यही एंगल निकालना पड़ेगा ना। फिर फॉर्मूला से क्या होगा, हमें देखना पड़ेगा कि डायरेक्शन क्लॉकवाइज है या एंटी क्लॉकवाइज। फिर हम अपने आप देखेंगे अच्छा उस अकॉर्डिंग इंटरनल आ रहा है तो हम इसमें 360 ऐड कर देते हैं ताकि हम एक्सटर्नल बना ले, तो वो अपने आप करना पड़ेगा। इसका आंसर क्या आएगा? Correct answer is option D बता रहे। क्या हुआ, हो गया सही? अच्छा, इसका नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन। मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन में बोल रहे हैं सेम रहता है, वेरी करता है place to place, does not vary with temperature और none of above. Magnetic declination के बारे में बताना है आपको, इसमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट होगी।
मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन के लिए कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट होगी? वेरी गुड, करेक्ट आंसर होगा हमारे पास ऑप्शन बी, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जो मैग्नेटिक मेरिडियन है, ट्रू नॉर्थ और ट्रू साउथ की पोजीशन जो रहती है वो तो हमेशा फिक्स रहती है, लेकिन मैग्नेटिक नॉर्थ और मैग्नेटिक साउथ जो है वो चेंज करता रहता है टाइम के साथ साथ। सो ये फिक्स नहीं होगा, it will vary from place to place. तो correct answer is option B. ठीक है, आगे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अब देखो ये क्या है जो हम लोगों ने कन्वर्जन सीखा है, होल सर्कल बियरिंग से क्वाड्रेंटल बियरिंग वाला जो कन्वर्जन है, लेकिन इस टाइप के क्वेश्चन में आपको सिर्फ वो जो फॉर्मूला हम लगाते हैं कन्वर्जन के लिए उसको फॉर्मूला की फॉर्म में पूछ रखा है। देखिए क्या आंसर होगा। अभी दस मिनट लग जाएगा मुझे, ठीक है, दस या पाँच। क्या आंसर होगा इसका? ऑप्शन डी। ठीक है, ऑप्शन बी कौन बता रहे हैं? देखिए जरा, the quadrantal bearing of line, आपको बोला है quadrantal bearing of a line lie in third quadrant, तीसरे क्वाड्रेंट में लाइन लाई कर रही है। <clears throat> एक मिनट, तो पहले मैं क्वाड्रेंट दिखा देती हूँ। तो तीसरा क्वाड्रेंट मतलब लाइन यहाँ पर है, तो ये दिखा दी मैंने लाइन, ठीक है, कुछ भी इसको नाम दे सकते हो। तो बोला है making angle in clockwise with the north, तो नॉर्थ के साथ मैम एंगल क्लॉकवाइज डायरेक्शन में उसने थीटा मेजर किया। तो आपको यहाँ पर क्या बताना है, द नॉर्थ ईस्ट। तो एंगल को कैसे रिप्रेजेंट करोगे? तीसरा क्वाड्रेंट है तो क्या आएगा मैम, आपको कुछ देखने की जरूरत नहीं है, साउथ आएगा डायरेक्शन और वेस्ट, तो साउथ थीटा वेस्ट। और ये एंगल कैसे निकालेंगे मैम, ये वाला पूरे थीटा में से अगर आप 180 को माइनस कर देते हो तो आपको बीच वाला एंगल मिल जाएगा। तो correct answer is option D. आगे चलते हैं, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसमें भी आप लोगों ने गलती की है, ये नॉर्थ थीटा वेस्ट बताने वाले लोग कौन है, कैसे हो सकता है इसका आंसर नॉर्थ थीटा वेस्ट? हाँ चलिए इसका सवाल का आंसर कीजिएगा। Which one of the following is the correct statement for the station which is affected by local attraction? Which of the following station is, uh, statement is correct which is affected by local attraction? बस कुछ क्वेश्चंस बचे हैं, फिर आज की क्लास को एंड करते हैं। और एक काम करेंगे आप लोग, लास्ट में आपको होमवर्क के लिए एक काम दूंगी, तो आप वो करना, ठीक है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? आसान क्वेश्चन है, अफेक्टेड बाय लोकल अट्रैक्शन, तो इसने पूछा है, इसलिए हमारा अफेक्टेड बाय पूछा है, कौन से स्टेशन लोकल अट्रैक्शन से अफेक्ट होंगे। Difference between fore bearing and back bearing is not equals to 180 degree, तो करेक्ट आंसर बन जाएगा मेरे पास ऑप्शन सी, ठीक है। 180 के बराबर नहीं होगा, तभी वो लोकल अट्रैक्शन वाला स्टेशन है। आगे इस क्वेश्चन का आंसर देखिएगा।
Fore bearing of line A B is 30 degree, calculate the back bearing of line. तो अब गलती नहीं करना, जो लोग गलती कर रहे थे। Fore bearing of a line हमें दिया हुआ है, तो fore bearing of a line is 30 degree which is less than 180 degree. तो बैक बियरिंग ऑफ लाइन कैसे निकाल लेंगे मैम? 180 से अगर कम होता है तो 180 डिग्री उसमें ऐड कर देते हैं। देखो किया अभी भी किसी ने गलत, तो 180 डिग्री इसमें ऐड कर दिया तो करेक्ट आंसर बन जाएगा हमारे पास ऑप्शन सी 210 डिग्री। तो जिसने भी 210 बताया है वो बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर देखेंगे। कैलकुलेट द मैग्नेटिक डिक्लाइनेशन, अच्छा क्वेश्चन है, डिक्लाइनेशन निकालना है। Magnetic bearing of line is given north 81 degree east और true bearing of a line is given north 77 degree east. इन क्वेश्चंस में क्या करना है, सबसे पहले तो लाइन को फिक्स कर लो कौन सा क्वाड्रेंट है, फिर देखो जो मैग्नेटिक बियरिंग है वो कम है या ज्यादा है ट्रू बियरिंग से, ठीक है, आपको देखना है। अब आपको ये तो पता है कि मैम इन दोनों एंगल को माइनस करके डिक्लाइनेशन मिल जाएगा, 81 माइनस 77। डायरेक्शन देखनी बहुत जरूरी है। तो मैम इसका मतलब देखो, सबसे पहले मेरे पास जो ट्रू बियरिंग दी है, true bearing north 77 degree east दी है, तो मैंने नॉर्थ लिखा, 77 डिग्री ईस्ट हो गया ये वाली चीज। अच्छा अब मैं मैग्नेटिक बियरिंग इससे ज्यादा दी है तो ऑब्वियस सी बात है मैग्नेटिक नॉर्थ मुझे यहाँ बनाना पड़ेगा, तभी ये वाली लाइन का एंगल 77 से ज्यादा है या 81 डिग्री। तो ये सेम हो गया जो हम लोग सन वाले क्वेश्चन कर रहे थे उसमें जैसा देख रहे थे, तो 81 माइनस 77, ये बात तो क्लियर हो गई कि 4 डिग्री आएगा, लेकिन टुवर्ड वेस्टवर्ड आएगा तो करेक्ट आंसर कुछ लोग अभी भी ईस्ट कर रहे हो। आप आज ना जब क्लास हो जाएगी उसके बाद आपने अपने आप उन क्वेश्चंस को फिर से सॉल्व करना है जिनमें आपने गलतियां की है, जिनमें आप गलतियां कर रहे हो उन क्वेश्चन को एक एक बार अपने एंड से फिर से सॉल्व करना, ठीक है। अब देखो ये वाला सवाल, आपको क्या करना है, ट्रू बियरिंग निकालनी है लाइन की, ट्रू बियरिंग निकालनी है लाइन की। If the bearing of a line is south 60 degree east and declination is eastward, magnetic bearing दी है, मैग्नेटिक बियरिंग दे रखी है साउथ 60 डिग्री ईस्ट, तो मैम इसको ट्रू नॉर्थ और इसको हम ट्रू साउथ दिखा देते हैं, ईस्ट डिग्री। ट्रू मेरिडियन और मैग्नेटिक मेरिडियन के बीच का एंगल कितना है, 5 डिग्री। आपको क्या निकालना है, ट्रू बियरिंग निकालना है। तो जो लोग आंसर गलत कर रहे हैं आप देखो, मैग्नेटिक मेरिडियन से survey लाइन का angle 60 degree, magnetic south true south के बीच एंगल 5 डिग्री, तो ट्रू बियरिंग का एंगल क्या आएगा, 60 माइनस 5, 55 डिग्री। क्या आएगा, 55 डिग्री। डायरेक्शन क्या रहेगी मैम, साउथ ही रहेगा ईस्ट ही रहेगा, तो साउथ 55 डिग्री ईस्ट। आंसर सब गलत कर रहे हो, साउथ 55 डिग्री ईस्ट। आप बताओ अगर मैग्नेटिक बियरिंग में साउथ थीटा ईस्ट है तो ट्रू बियरिंग में भी तो सेम ही क्वाड्रेंट रहेगा, वो कैसे चेंज होगा, वो कैसे चेंज होगा? हाँ, तभी बोल रही हूँ आज की क्लास जो है ना, आज मैं कुछ, आ, थोड़ा सा मतलब टॉपिक टफ रहता है, मैं मानकर चलती हूँ, लेकिन आपका ध्यान ऐसे लग रहा है कि यहाँ नहीं है, कहीं और ही है आप लोगों का ध्यान, या क्लास ज़्यादा बड़ी हो गई है इसलिए भी ऐसा हो सकता है। अब ये पोल क्यों रुक गया? ठीक है, तो आपने क्या करना है, हाँ जिसने भी आंसर सी दिया था वेरी गुड, लेकिन ध्यान रखना है पोल रुक गया, चलो कोई नहीं। अच्छा अब लास्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं हम, और लास्ट क्वेश्चन का आंसर कर दीजिए, एकदम आसान सा सवाल है। इसको क्या हो गया, पिछले क्वेश्चन का आंसर हमारे पास क्या आया था, सी आया था ना, उसका रिजल्ट था ये, ठीक है। अब इसका poll, which of the following statement is correct for whole circle bearing, it is always measured in which direction, और किसको रेफरेंस मान कर लेते हैं। ये लास्ट क्वेश्चन है, इसके बाद हम लोग क्लास को एंड करेंगे। और एक बार आपको ये बोलूँगी कि आपने आज जितने भी सवाल किए और जो कुछ गलत भी हुए, इस क्लास का पीडीएफ तो आपको मिल जाएगा, एक एक बार अपने एंड से क्वेश्चन को ट्राई करना है, ठीक है। और फिर अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट रहता है तो इसी क्लास के कमेंट सेक्शन में आपने वो मेंशन कर देना है, आज की ही क्लास के कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना है। सो करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन डी, क्योंकि यहाँ पर बोला है ट्रू बियरिंग हमेशा कहाँ से मेजर की जाती है, नॉर्थ एंड से मेजर की जाती है, और जो डायरेक्शन रहती है हमारी मेजरमेंट की वो क्या रहती है, क्लॉकवाइज रहती है। हमेशा जो डायरेक्शन रहेगी हमारी मेजरमेंट की वो क्या रहेगी, क्लॉकवाइज रहेगी, ठीक है। अच्छा ये लास्ट क्वेश्चन एक बच गया है, इसको भी कर लेते हैं जब हमने सारे सवाल कर लिए हैं। So what is the declination अगर magnetic meridian is toward the west side of true meridian. अगर हमारा मैग्नेटिक नॉर्थ वेस्ट वाली साइड होता है तो वो हम उसको पॉजिटिव बोलते हैं, नेगेटिव बोलते हैं, क्लास के लास्ट में ही बताया था। तो टुवर्ड वेस्ट में हमारे पास इसका आंसर क्या होता है, टुवर्ड वेस्ट होगा अगर मैग्नेटिक नॉर्थ मैप, तो ये हमारा ये नेगेटिव एक्स एक्सिस की तरफ तो माइनस ले सकते हैं, पॉजिटिव एक्स एक्सिस की तरफ होगा तो इसको मैग्नेटिक नॉर्थ वाली डायरेक्शन तो हम पॉजिटिव लेते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, ठीक है। चलो चलो, तो आज की क्लास में बहुत सारी चीज़ें पढ़ी। आपको ये बोलूँगी आपने आज जितने भी न्यूमेरिकल्स किए ना, जितने भी न्यूमेरिकल्स देखे इंक्लूडेड एंगल और angle between these two lines, तो आपने काम क्या करना है, जो एंगल बिटवीन टू लाइंस वाले क्वेश्चंस हैं, इंक्लूडेड एंगल वाला फॉर्मूला लगाना, चेक करना, वहां से वैल्यू तो आ जाएगी। अब वहां आपको उन लाइन को देख के पहचानना पड़ेगा कि उसने इंटरनल एंगल पूछा है या एक्सटर्नल, तो उस अकॉर्डिंग 360 से माइनस या प्लस करना है। बहुत अच्छा होगा अगर आप उसको सॉल्व कर पाओगे। एक ट्राई ज़रूर करनी है, जो भी हमने न्यूमेरिकल किए उसको आप इंक्लूडेड एंगल वाले फॉर्मूला से करोगे, ठीक है। ये आप लोगों के लिए काम है। और जिस भी क्वेश्चन में जो आज हमने क्वेश्चन किए आपको कोई डाउट रहता है तो आप उसको कहाँ बताओगे, आज की क्लास के कमेंट सेक्शन में।
आज की क्लास के कमेंट सेक्शन में। डाउट भी बताना और जिन लोगों को कुछ चीज़ें क्लियर हुई होंगी तो आप भी बता ही सकते हो, है ना। <laughs> डाउट के साथ साथ जिनको जो क्लियर हुआ है क्लास में, जो पॉइंट अच्छा लगा है तो आप वो भी मेंशन कर सकते हो। अच्छा, तो आज का लीडर बोर्ड देख लेते हैं, आज का लीडर बोर्ड देख लेते हैं। आज का लीडर बोर्ड तो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है मुझे लगता है, क्योंकि अरे वाह, स्टार मुदस्सिर ने तो सबसे लेट लास्ट में ज्वाइन किया था, लास्ट भी नहीं लेट ज्वाइन किया था, लेकिन फिर भी अच्छा रिस्पॉन्स है। वीके वर्मा, हर्षित पंत आज ऊपर पहुँच चुके हैं और क्रांति खुशवाला, आप पहली क्लास में फर्स्ट रैंक पर थी लेकिन आप आज पाँच पर आ गई हो। कोई बात नहीं, इसको दिल पर नहीं लेना, पर ये रहता है कि यहाँ से ना एक कंपटीशन हम देखते हैं कि कौन किसका कितना रैंक है। अगली बार कोशिश करेंगे कि हम लोग भी आंसर जल्दी दे पाएँ और सही आंसर कर पाएँ। तो very good star Mudassir, V K Verma और हर्षित पंत, आप लोगों ने बहुत अच्छा रिस्पॉन्स दिया। और ए एल एम जो है आपका भी मैं कमेंट देख रही थी, हाँ आते हुए क्वेश्चंस रॉन्ग किए हैं मैंने देखा आपको आज, आप लोगों को ज़्यादातर लोगों ने गलती की है। क्रांति, नवनीत, डिजिटल वर्ल्ड का भी रिस्पॉन्स अच्छा रहता है, लव कुमार आपका भी अच्छा है। कुछ लोग ऐसे हैं जो टॉप टेन में रहते हैं, रजनीश आप थोड़े से नीचे चले गए हो आज, बाकी आप ऊपर रहते हो, ठीक है। बाकी लोगों ने कोशिश करना है कि आप टॉप टेन पे आओ, देखो सबके नाम है। खुशबू कुमारी ने आज थोड़े ज़्यादा क्वेश्चंस गलत किए, इसलिए देखो आपकी रैंक थोड़ी नीचे आई है। मैंने देखा आज आपने कुछ सवाल आसान भी शायद जल्दबाजी में गलत कर दिए, है ना। चलिए कोई बात नहीं, तो अभी की क्लास को फिर हम एंड करते हैं और हम कल की क्लास में मिलेंगे। कल हम लेवलिंग चैप्टर के इम्पोर्टेंट टॉपिक्स रिवाइज करेंगे, क्योंकि लेवलिंग चैप्टर अपने आप में ही बहुत बड़ा है। तो लेवलिंग के जितने भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स है, जहाँ से ज़्यादातर क्वेश्चंस हैं जो पूछे जाते हैं, है ना, जहाँ से ज़्यादातर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, हम वो वाले टॉपिक को कल रिवाइज करने वाले हैं। ओके, तो कल पूरे आठ बजे आ जाना, क्योंकि फिर पहले थ्योरी पढ़ते हैं तब आपके क्वेश्चंस शायद ज़्यादा अच्छे से आप लोग कर पाएंगे उनको। और आज का ये काम ज़रूर करना है आपने, इंक्लूडेड एंगल वाला, और दूसरा जो न्यूमेरिकल गलत हुआ है उसको फिर से करना। और जो भी क्वेश्चन में आज की क्लास में डाउट है, आज के ही कमेंट सेक्शन में उसे लिख देना, ताकि मुझे भी आइडिया लग जाए कि किस सवाल में डाउट था आपको। ओके, क्लास की टाइमिंग तो यही रहेगी, देखो क्लास की टाइमिंग नहीं चेंज हो सकती। चलिए चलिए, तो आज की एंड क्लास को एंड करते हैं और नेक्स्ट क्लास में यानी कि कल मिलते हैं। और आज हमारा ओरिएंटेशन सेशन भी है इंजीनियर्स बैच का शाम को और सात बजे इसी चैनल पे लाइव, तो आप उसमें भी ज़रूर आइएगा, ठीक है। वो ओरिएंटेशन है, सेशन है। चलिए, thank you everyone, have a nice day. अच्छे से तैयारी करते रहिए और ऑल द वेरी बेस्ट आप सब सभी को आपकी एग्जाम की preparation के लिए। Thank you everyone.